Hello, welcome back. Padhya Vihar काव्य संग्रह जो है कैलिकट यूनिवर्सिटी के अधीन थर्ड सेम में, उसके मॉड्यूल वन के सभी काव्यों को हमने एक साथ संकलित करके एक वीडियो अपलोड किया था। अब ये दूसरा मॉड्यूल है, सेकेंड मॉड्यूल। इसमें चार कवियों के कविताओं का आस्वादन करने के लिए है। प्रथम तो मैथिली शरण गुप्त जी की Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate, Nirala ji की Jago Phir Ek Baar-, Nagarjun जी की Ham Bhee Sagheedaar Thee और अज्ञेय जी की Maine Kaha Peed। ये चारों कविताएं ट्वेंटियथ सेंचुरी के कवि हैं। इनमें से कुछ तो स्टार्टिंग वाले दो स्वतंत्रता पूर्व की कविताएं हैं और उसके बाद के भी, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद की कविताएं। इन चारों कवियों की अपनी अपनी अहमियत है। मैथिली शरण गुप्त जी, जैसे आप जानते हैं, राष्ट्रकवि की उपाधि से विभूषित किए गए कवि हैं और Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate में उन्होंने गौतम बुद्ध की पत्नी यशोधरा के मन से गुजरने की उनका एक प्रयास है ये कविता Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, जो छायावादी कवियों में प्रमुख माने जाते हैं, उनका Jago Phir Ek Baar एक जागरण गीत है, जहां भारतीय सुप्तावस्था में थे और स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए उन्हें जागृत करने की कोशिश उनके इस कविता के द्वारा उन्होंने किया है। और नागार्जुन, बाबा नागार्जुन जी, जिनका असली नाम वैद्यनाथ मिश्र था, उनकी कविता Ham Bhee Sagheedaar Thee में वो जनतंत्र कैसे पटरी से उतर गया है और भारतीय डेमोक्रेसी को क्या हो गया है और गांधी जी के उस हत्या में हम भी साझेदार थे, यूँ वे स्वयं कबूल करते हुए उनकी कविता है Ham Bhee Sagheedaar Thee। और अज्ञेय जी का Maine Kaha Peed, जहाँ एक लघु मानव एक बड़े वृक्ष के सामने प्रश्न पूछता है कि कैसे आंधी पानी में भी निडर होकर, अटल होकर वृक्ष खड़ा हो पाता है और क्या उत्तर देता है वृक्ष। इस प्रकार ये चार कविताएं काफ़ी अच्छी अच्छी कविताएं हैं। इनमें इन्हें समझाने के लिए कई बार जैसे बाबा नागार्जुन की कुछ अन्य कविताओं का भी उल्लेख करना पड़ा, ऐसे किया गया है प्रयास, क्योंकि जब आप एक कवि को पढ़ते हैं तो केवल कविता पर आश्रित न रहकर उनकी कुछ अलग प्रसिद्ध कविताओं की झांकियाँ भी लें तो अच्छा रहता है।
और कोशिश की गई है कि हिंदी में और मलयालम में भी इसके वर्जन्स अपलोड किए गए हैं। लेकिन एक बार फिर दरख्वास्त है मेरा कि आप Malayalam Version केवल अर्थ समझने के लिए ही सुनें, हिंदी वर्जन ज़्यादा बार सुनें। आप जितनी अधिक बार हिंदी को सुनेंगे उतनी सुधर जाएगी आपकी हिंदी, और हमारा लक्ष्य भी यही है। इन कविताओं के द्वारा आपके भाषा का जो वर्धन होना है वो होना चाहिए। आशा करती हूँ इस प्रकार आपके एग्ज़ाम्स के पहले आपको यहाँ वहाँ वीडियोस खोजने की ज़रूरत नहीं है। जब आप अध्ययन करने बैठें तो एक साथ बैठें। देखिए, आप एक बार जब अर्थ समझ लेते हैं तो ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, फिर आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट ऑडियो सुनें और एक साथ पढ़ें इन कवियों को, मॉड्यूल वन, मॉड्यूल टू और उसके बाद हम मॉड्यूल थ्री लेकर आएंगे। काव्य आस्वादन में एक अहम स्थान है उसे सही तरीके से सुनना, और इसी लक्ष्य को सामने रखकर हमने सभी कविताओं के छोटे-छोटे क्लिपिंग्स दिए हैं, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन मिनट के अंदर ही केवल कविताओं का आस्वादन करने के लिए एक अलग प्लेलिस्ट हमने शुरू किया था कविता नाम से। और यहाँ पे भी ये जो चार कवि हैं, जो Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate गुप्त जी की, निराला जी की Jago Phir Ek Baar-, Nagarjuna जी की Ham Bhee Sagheedaar Thee और अज्ञेय जी की Meine Kaha Peed-, इन चार कविताओं को भी उसी के अंतर्गत हमने केवल कविता का आस्वादन, उसमें व्याख्या नहीं है, मात्र कविता है। उससे क्या होता है, आप और भी कुछ काम कर सकते हैं और इसे ऑडियो ऑन करके आप इसका आस्वादन कर सकते हैं। और काव्य आस्वादन का दूसरा स्टेप होता है आप स्वयं उसे ज़ोर से उसका उच्चारण करें। अब ये किस हद तक आप लोग करते हैं ये हमें नहीं पता, लेकिन इतना तो हम ज़रूर कर सकते हैं कि आप उसे सही तरीके से पहले सुनें। तो मेरी पूरी कोशिश थी कि काव्य को जितना हो सके सही तरीके से उसे प्रसन्न किया जाए। तो ये चारों कविताओं के छोटे-छोटे क्लिपिंग्स हैं, दो तीन मिनट के अंदर ही आप उसका आस्वादन कर सकते हैं। पाँच छः बार अगर सुन लेंगे तो अच्छा रहेगा। फिर आपको जो भी exams, examination point of view में जो भी एनोटेशंस आएंगे आपको कोई दिक्कत नहीं पड़ेगा, क्योंकि, अ, ऑडियो विजुअल मीडियम एक ऐसा मीडियम है जो आपके मानस पटल पर एकदम से छा जाता है, बोर भी नहीं होंगे और एग्ज़ाम्स जब निकट आएंगे तो आपको आसानी भी पड़ेगी। तो ये भी किया है। और कई श्रोतागणों की ओर से, अ, question, अ, discussion, question answer discussion की बात उठ रही है। अभी कनुप्रिया का हमारा जो चौथा मॉड्यूल है उसके, अ, काम में थोड़ी बिजी हूँ, उसके बाद देखते हैं एग्ज़ाम से पहले एक एक मॉड्यूल वाइज रिविशन का एक कार्यक्रम भी शुरू करते हैं। तो आप एक एक मॉड्यूल प्रिपेयर करके अगर उस वीडियो को देखें तो उस मॉड्यूल में क्या क्या है, आसान है, हिंदी पढ़ना एकदम आसान है। एक बात है कि only thing you have to hear it repeatedly and you try to speak, बस इतना ही है। आप देखिए कोई भी उत्तर भारत जाता है कितनी जल्दी हिंदी सीख जाता है। इसमें कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, एकदम सिंपल लैंग्वेज है और आपके एग्ज़ाम्स में ये काफ़ी सहायक सिद्ध होंगे जितनी ज़्यादा बार आप हिंदी सुनेंगे। इसलिए मैं बार बार कह रही हूँ, Malayalam Version कम ही सुनिए। मलयालम सुनने से आपकी मलयालम सुधर जाएगी, उससे कोई फ़ायदा नहीं है, आप तो अच्छी तरह मलयालम जानते हैं। तो आशा करती हूँ इस प्रकार का ये जो मेरा श्रम है आपको लाभदायक सिद्ध होगा। तो समर्पित है आपके सामने दूसरे मॉड्यूल के इन चार कविताओं को एक साथ। मैथिली शरण गुप्त जी की यशोधरा खंड काव्य से ये काव्यांश लिया गया है, Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate. कविता की ओर जाने से पहले थोड़ी सी पृष्ठभूमि देना ज़रूरी है। ये कहानी है सिद्धार्थ राजकुमार की, जो राजा शुद्धोधन और महारानी माया देवी के पुत्र थे, राजकुमार थे, और उनका जन्म आज से करीब 2600 इयर्स पहले, करीब six to four century BC, before Christ, हुआ था लुम्बिनी में, नेपाल में, जो भारत और नेपाल का बॉर्डर में पड़ता है। और राजकुमार थे, लेकिन राजकाज में इनका कोई मन नहीं लगता था। राजा शुद्धोधन ने सिद्धार्थ के लिए भोग विलास का भरपूर इंतज़ाम किया, लेकिन सिद्धार्थ को किसी सिद्धार्थ किसी का दुख नहीं देख सकता था। उसका मन वैरागी का मन सा था। ये भोग विलास उसे अपनी ओर तनिक भी आकृष्ट न कर सकी। उस उनकी छोटी उम्र में ही, सोलह साल की उम्र में ही उन्हें राजकुमारी यशोधरा से उनका विवाह कर दिया गया और उनका पुत्र राहुल। लेकिन ये संसार की जो भोग है, जो सुख लालसा है, उन्हें ज़्यादा दिन बांध न रख सकी। वे संसार का जन्म मरण, वे संसार को जन्म मरण और दुखों से मुक्ति दिलाने के मार्ग की तलाश में लग जाते हैं और निकल पड़ते हैं अपने राजमहल, अपने राजसी ठाट बाट सब कुछ छोड़कर, अपनी पत्नी, अपने बेटे को छोड़कर जंगल में कठोर साधना और तपस्या के लिए निकल पड़ते हैं। और निकल पड़ते हैं ऐसे समय में जब उनकी पत्नी और उनका पुत्र राहुल सो रहा था।
और बाद में बोधि वृक्ष के नीचे कई साल की तपस्या के बाद उन्हें ज्ञान प्राप्ति हुई और वहाँ सिद्धार्थ, अ, गौतम से गौतम बुद्ध बन गए। आज पूरे विश्व में करीब 190 करोड़ बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, जो विश्व के कई जगह में फैले हुए हैं। तो ये उसी यशोधरा की कहानी है, मैथिली शरण गुप्त जी ने उसी विरहिणी यशोधरा की कहानी इस कविता में कही गई है। अ, ये एक्चुअली एक खंड काव्य है यशोधरा, उस, उसका एक छोटा सा अंश मात्र है आपको पढ़ने के लिए। उसकी छोटा सा एक काव्य अंश है, सखी वे मुझसे कहकर जाते। सखी वे मुझसे कहकर जाते, कह तो क्या मुझको वे अपनी पथ बाधा ही पाते। मुझको बहुत उन्होंने माना, फिर भी क्या पूरा पहचाना। मैंने मुख्य उसी को जाना, जो वे मन में लाते। सखी वे मुझसे कहकर जाते। स्वयं सुसज्जित करके क्षण में, प्रियतम को प्राणों के पन में, हमें भेज देती हैं रण में, शास्त्र धर्म के नाते। सखी वे मुझसे कहकर जाते। हुआ न यह भी भाग्य अभागा, किस पर विफल गर्व अब जागा। जिसने अपनाया था त्यागा, रहे स्मरण ही आते। सखी वे मुझसे कहकर जाते। नयन उन्हें हैं निष्ठुर कहते, पर इनसे जो आंसू बहते। सदैव हृदय वे कैसे सहते, गए तरस ही खाते। सखी वे मुझसे कहकर जाते। जाएं सिद्धि पावें वे सुख से, दुखी न हो इस जन के दुख से। उपालंब दूं मैं किस मुख से, आज अधिक वे भाते। सखी वे मुझसे कहकर जाते। गए लौट भी वे आवेंगे, कुछ अपूर्व अनुपम लावेंगे। रोते प्राण उन्हें पावेंगे, पर क्या गाते गाते सखी वे मुझसे कहकर जाते। कविता थी मैथिली शरण गुप्त जी की, सखी वे मुझसे कहकर जाते।
गुप्त जी की रचनाएं, उनकी विशेषताएं की ओर बताएं तो भारतीय पुराण की जो उपेक्षित पात्र हैं उनको लेकर उन्होंने जो रचनाएं की हैं वो काफ़ी चर्चित रही। जैसे आप देखेंगे साकेत, उस जमाने में जब सभी श्री रामचंद्र और सीता जी की महिमा कर रहे थे तो मैथिली शरण गुप्त जी ने उसमें से उपेक्षित उर्मिला को चुना।
और यशोधरा देखिए, जब सभी गौतम बुद्ध की, गौतम बुद्ध का गुणगान कर रहे थे, तब मैथिली शरण गुप्त जी ने उनकी विरहिणी पत्नी यशोधरा को चुना। और उनकी तीसरी पुस्तक जो काफी चर्चित रही वो थी भारत भारती। भारत भारती में संपूर्ण काव्य भारत का यशोगान, भारत माता का यशोगान से भरा था और इसीलिए उन्हें राष्ट्र कवि की पदवी दिया गया। और किसी ने नहीं, हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने ही मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्र कवि का पदवी दिया। तो हम देखते हैं मैथिली शरण गुप्त जी की कविता
Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate। सखी वे मुझसे कहकर जाते, कह तो क्या मुझको वे अपनी पद बाधा ही पाते। ये कविता का अंश एक प्रश्न के साथ शुरू होता है। यशोधरा अपनी सखी से कहती हैं, सखी वे कम से कम मुझसे कह कर जाते, ये दुख मुझे निरंतर साल रहा है कि वो मुझसे कह कर क्यों नहीं गए। फिर वो खुद ही कहती है, कह तो क्या मुझको वे अपनी पद बाधा ही पाते। नहीं, शायद इसीलिए नाथ ने मुझसे नहीं कहा होगा, क्योंकि अगर मुझसे कहते तो मैं ज़रूर उनको जाने नहीं देती। शायद वे अपने पथ की बाधा पाते मुझे। मेरे नाथ कोई बड़ा लक्ष्य लेकर निकले हैं और अगर वो मुझसे कहकर जाते तो शायद मैं उनकी पथ की बाधा बनती। ये प्रश्न खुद करती है सखी से और उत्तर भी स्वयं देती है यशोधरा। सखी वे मुझसे कहकर जाते, कह तो क्या मुझको वे अपनी पद बाधा ही पाते। मुझको बहुत उन्होंने माना, फिर भी क्या पूरा पहचाना। अब अगला प्रश्न है, यशोधरा कहती हैं, सखी उन्होंने मुझे बहुत माना, मतलब वे मुझे बहुत प्यार करते थे, चाहते थे, मेरी, मेरी इच्छाओं का मान करते थे, लेकिन अब मुझे शंका हो रही है, फिर भी क्या पूरा पहचाना। उन्होंने मुझे पूरे रूप से पहचाना नहीं, ऐसा मुझे लगता है। अब तक तो लगता था कि वो मुझे जानते हैं, मेरी, मेरी इच्छाओं के बारे में, मेरे मन के बारे में वो जानते हैं, लेकिन अब ऐसा लगने लगा है कि क्या उन्होंने मुझे पूरे रूप से पहचाना। मैंने मुख्य उसी को जाना जो वे मन में लाते। अरे मैं तो उनका मन में जो है उसे ही मैं मुख्य मानती हूँ, ये उन्होंने नहीं जाना, मतलब उन्होंने मुझे पूर्ण रूप से नहीं पहचाना। मैंने मुख्य उसी को जाना जो वे मन में लाते। उनकी अगर ऐसी इच्छा है कि वो संन्यास धारण करें तो मैं मान जाती, क्योंकि मैं मुख्य रूप से मैंने उन्हीं के मन की बात को, तो सच्चा प्रेम यहाँ कवि दिखाते हैं कि बंधन, प्रेम बंधन नहीं चाहता। तो यशोधरा कहती हैं कि अगर मेरे नाथ को, मेरे प्रिय को संन्यास धारण ही की ही इच्छा थी तो मुझसे कह देते, तो इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने मुझे पूरे रूप से पहचाना नहीं। अरे मैंने तो मुख्य रूप से उसी को जाना जो वे मन में लाते, जो उनके मन में है उसी को मैंने मुख्य रूप से जाना। अरे सखी वे मुझसे कह कर जाते, बस यही दुख मुझे साल रहा है कि कम से कम मुझसे कह कर जाते। फिर और यशोधरा कहती है अपनी सखी से, स्वयं सुसज्जित करके क्षण में प्रियतम को प्राणों के पण में हम ही भेज देती हैं रण में शास्त्र धर्म के नाते। अरे हम क्षत्राणी हैं, हम क्षत्रिय धर्म का पालन करने वाली स्त्रियां हैं, हमारे रक्त में ही है ये ये सब सहने की जो शक्ति हम में है। अगर उन्होंने मुझसे कह दिया होता, अपनी इच्छा का जाहिर कर दिया होता, तो मैं स्वयं सुसज्जित करके उनको एक क्षण में, मतलब कि क्षत्राणियों के जीवन अगर आप देखेंगे, आप फिल्मों में आपने देखा होगा कि जब युद्ध होता है तो ये नहीं कि नाथ रुक जाओ, आपको कोई आपत्ति होगी आप मत जाइए, दूसरों को जाने, सेनापति को जाने दीजिए, ऐसा नहीं है। क्षत्राणी है तो अपने नाथ को एकदम तिलक वगैरह लगाकर पूजा पाठ करके भेजती हैं, तो उनके रक्त में है वो धैर्य, वो है उनके रक्त में। तो फिर यही यशोधरा कहती है, मैं स्वयं उन्हें सुसज्जित करके क्षण में भेज देती प्रियतम को प्राणों के पण में। अगर उन, अगर उनको ये प्रिय है तो मैं अपने प्राण को छोड़कर उनकी इच्छा के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार थी, क्योंकि हम ही भेज देती हैं रण में शास्त्र धर्म के नाते, क्षत्रिय धर्म के नाते हम भेज देते हैं। हमने ये देखा है, परंपरा से किया, हमारी माता माताओं ने किया है, हमारी कई बहनों ने किया है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी। सखी बस वे मुझसे कहकर जाते, यही दुख रह गया है, वे मुझसे कहकर जाते। और फिर यशोधरा कहती है, हुआ न यह भी भाग्य अभागा, किस पर विफल गर्व अब जागा। अब मुझे ये भी भाग्य नहीं मिला, जब मेरा प्रिय मुझे छोड़कर बिना कहे, जब मैं सो रही थी तब चले गए, अब मुझे गर्व करने की बात मुझ में कुछ रही ही नहीं। एक समय था जब मैं राजकुमार सिद्धार्थ की पत्नी थी और मैं बड़े हम हमारा जोड़ी काफ़ी सुशोभित होता था और मुझे उस पर गर्व भी था कि मेरे नाथ मुझसे प्यार करते हैं, सिद्धार्थ मेरे अपने हैं। अब हुआ न यह भी भाग्य अभागा, मेरा भाग्य ही अभागा है, मेरा मेरा भाग्य ही फूटा है। अब मुझे किस पर विफल करना है, गर्व किस पर करना है, विफल है मेरा गर्व करना। जिसने अपनाया था त्यागा, रहे स्मरण ही आते, सखी वे मुझसे कहकर जाते। अरे जिसने अपनाया था, जिसने अपना समझकर प्यार से मुझे अपनाया था, अरे उसी ने त्याग दिया, किसी और ने नहीं, अपने ने त्यागा है। रहे स्मरण, अरे ये बात बात बार बार मुझे स्मरण में आती है कि जिसने मुझे अपनाया, हे नारी जिसने तुझे अपनाया उसी ने त्याग दिया, अब तेरा क्या अभिमान रहा समाज में, तेरा गर्व करने लायक कुछ तुझ में है ही नहीं, अब तेरा भाग्य ही अभागा है। सखी वे मुझसे कह कर जाते, यही दुख मुझे सालता है सखी, बस वे मैं मुझे मुझसे कह कर जाते। नयन उन्हें है निष्ठुर कहते, पर इनसे जो आंसू बहते, सदैव हृदय वे कैसे सहते। अरे मेरे नयन उन्हें निष्ठुर कहते हैं क्योंकि मेरे नयनों की प्यास अभी बुझी नहीं है, मैं उन्हें अपनी आंखों में पूरी रूप से समा ही नहीं पाई। हमने अपना जीवन केवल शुरू किया था और अभी मेरे नयन उन्हें निष्ठुर कहेंगे तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि नयन तो चाहता है कि अपना प्रिय को हमेशा देखे। पर इनसे जो आंसू बहते, सदैव हृदय वे कैसे सहते। लेकिन एक बात भी ठीक ही है, यशोधरा फिर खुद कहती है कि हाँ नयन उन्हें निष्ठुर कहते हैं, लेकिन अगर वो मुझसे कहकर जाते तो ये नयन इतने आंसू बहाते कि उनका सदैव हृदय वो सह नहीं पाता। उनका हृदय बड़ा कोमल है, गौतम बुद्ध का हृदय कोमल था, इसीलिए वो संसारिक दुख सुख मरण वगैरह देख नहीं पाते थे, अति दुख को वह सहन नहीं कर पाते थे, चाहे वो किसी दूसरा का ही क्यों ना हो। तब यशोधरा कहती हैं ऐसे व्यक्ति अगर मेरे आंसू को बहते देखते तरस ही खाते, सच कहती हूँ वो तरस खाते, तरस सच में उनको मुझ पर तरस आता। तो अगर मेरे नयन उन्हें निष्ठुर कहते हैं, लेकिन अगर इन नयनों से आंसू बहते हुए उन्होंने सहृदय बुद्ध ने देख लिया होता तो वे तरस ही खाते, सखी वे मुझसे कहकर जाते। और फिर यशोधरा अपनी अपनी नियति पर उस उस पर थोड़ा उस नियति के साथ वो थोड़ा सामरस्य पाते हुए कहती हैं, जाएं सिद्धि पावें वे सुख से, दुखी न हो इस जन के दुख से, उपालंब दूँ मैं किस मुख से, आज अधिक वे भाते। नहीं जाएं उन्हें सिद्धि पावें वे सुख से, क्योंकि उनके मन में सिद्धि प्राप्त करने की, मोक्ष प्राप्त करने की एक लालसा है, तो वे जाएं सुख से पाएं। दुखी न हो इस जन के दुख से, इस जन के दुख से, मेरे दुख से उनको दुखी नहीं होना है। उपालंब दूँ मैं किस मुख से, उनको अगर मैं उपालंब दूँ, उनको मैं उनके ऊपर मैं कोई उपालंब दूँ, उन्हें शिकायत भी करूँ, तो किस मुख से करूँ, क्योंकि आज अधिक वे भाते। मुझे छोड़कर चले गए हैं, मैं विरह में हूँ, मुझसे बिना कहकर चले गए हैं, लेकिन फिर भी आज वो मुझसे मुझे ज़्यादा प्रिय लगते हैं क्योंकि पास नहीं है। वो मेरे बहुत प्रिय थे, करीब थे, वो मुझे छोड़कर चले गए, ये बात सत्य है, लेकिन आज मेरे पास नहीं है, इसलिए वे मुझे आज अधिक भाते हैं। भाते मतलब अच्छा लगना, उपालंब करना मतलब शिकायत करना। तो जाएं, यशोधरा कहती हैं, सिद्धि पावें वे सुख से, चले जाएं, उन्हें अगर सिद्धि मिलना है तो सुख से प्राप्त करें। दुखी ना हो इस जन के दुख से, इस जन से के दुख से उनको दुखी नहीं होना है। उपालंब दूं मैं किस मुख से, अगर आखिर मैं उपालंब दूं भी तो किस मुख से दूं। आज अधिक वे भाते सखी वे मुझसे कहकर जाते। आज वे अधिक मुझे अच्छे लगते हैं, लेकिन फिर भी यशोधरा कहती है सखी वे मुझसे कहकर जाते। गए लौट भी वे आवेंगे, कुछ अपूर्व अनुपम लावेंगे, रोते प्राण उन्हें पावेंगे, पर क्या गाते गाते सखी वे मुझसे कहकर जाते। गए, चलो चले गए, लेकिन अगर लौट आएंगे तो कुछ अपूर्व अनुपम लेकर आवेंगे, क्योंकि एक छोटे से मेरे बच्चे को छोड़कर, राहुल को छोड़कर, मुझे छोड़कर, मैं जो अपनी यौवन में हूँ, इस ज़िंदगी को छोड़कर अगर वो कहीं संन्यास गए लेने गए हैं तो ज़रूर इससे, इस सांसारिक ज़िंदगी से कुछ अनुपम होगा, अपूर्व होगा जिसकी खोज में वे गए हैं। तो वे ले, जब वो आएंगे वापस उस अनुपम चीज़ की सिद्धि को प्राप्त कर, रोते प्राण उन्हें पावेंगे। सच कहती हूँ, उस समय भी चाहे जितने साल हो जाए, मुझे रोते हुए ही वे पाएंगे। पर क्या गाते गाते सखी वे मुझसे कह कर जाते। लेकिन सखी, एक बात मुझे हमेशा यही दुख पहुंचाती है कि जाते जाते वे मुझसे कह कर जाते तो दिल को थोड़ा ठंडक मिलता। मैथिलीशरण ഗുപ്തിൻ്റെ ഈ കവിത സഖി വേ മുജ്സെ കഹ്കർ ജാത്തെ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ യശോധര എന്ന ഒരു ഖണ്ഡകാവ്യത്തിൽ നിന്നൊരു അംശം മാത്രമാണ്. ഇതിൽ യശോധരയുടെ, ആ, സ്നേഹം നിറഞ്ഞ ദുഃഖമാണ് കാണിക്കുന്നത്. തൻ്റെ പ്രിയതമനോട്, തൻ്റെ, ആ, തൻ്റെ സിദ്ധാർത്ഥനോട്, തന്നെ ഉപേക്ഷിച്ചു പോയ സിദ്ധാർത്ഥനോടുള്ള, ആ, പറയാതെ പോയതിലുള്ള വിഷമം തൻ്റെ സഖിയോട് പറയാണ്. സഖി വേ മുജ്സെ കഹ്കർ ജാത്തെ കഹ തോ ക്യാ മുജ്കോ വേ അപ്നി പത്ത് ബാധാ ഹി പാത്തേ. സഖി, എനിക്ക് ഈ ഒരു ദുഃഖം എന്നെ നിരന്തരം വേട്ടയാടുകയാണ്, എന്നോട് അദ്ദേഹം പറയാതെ പോയതെന്താണ്? പിന്നെ യശോധര തന്നെ സ്വയം അതിനൊരു ഉത്തരം പറയാണ്. വേ മുജ്കോ അപ്നി പത്ത് ബാധാ ഹി പാത്തേ, എന്നോട് പറഞ്ഞിരുന്നെങ്കിൽ ഒരുപക്ഷെ ഞാൻ ഒരു തടസ്സമായി മാറിയേനെ, എൻ്റെ ദുഃഖം അദ്ദേഹ-, അദ്ദേഹത്തിനെ കൊണ്ട് താങ്ങാൻ ഒക്കില്ലായിരുന്നു ഒരുപക്ഷെ, അതുകൊണ്ടായിരിക്കും എന്നോട് പറയാതെ പോയത്.
മുജ്കോ ബഹോത് ഉൻഹോനെ മാന ഫിർ ഭീ ക്യാ പൂരാ പെഹ്ചാന. എന്നെ അദ്ദേഹം വളരെയധികം ഇഷ്ടപ്പെട്ടിരുന്നു, എനിക്കതറിയാം. പക്ഷേ എന്നാലും എന്നെ പൂർണമായിട്ട് എന്റെ മനസ്സിനെ അദ്ദേഹം മനസ്സിലാക്കിയില്ല എന്ന് തോന്നുന്നു. ഫിർ ഭീ ക്യാ പൂരാ പെഹ്ചാന, എന്നെ പൂർണമായിട്ട് അദ്ദേഹം മനസ്സിലാക്കിയില്ല. മുജ്കോ ഉൻഹോനെ ബഹോത് മാന, എനിക്ക് അദ്ദേഹം എന്നെ വളരെ ഇഷ്ടമായിരുന്നു എന്ന് എനിക്കറിയാം. പക്ഷേ മുझे പൂരാ നഹീ പെഹ്ചാന, എന്നെ പൂർണ രൂപത്തിൽ എന്നെ അദ്ദേഹം അറിഞ്ഞില്ല. मैंने മുഖ്യ ഉസീ കോ ജാന ജോ വേ മൻ മേ ലാത്തെ. എനിക്ക് അദ്ദേഹത്തിനോട് വളരെയധികം സ്നേഹമായിരുന്നു. അപ്പോൾ അദ്ദേഹത്തിന്റെ മനസ്സിൽ എന്താണോ അത് സാധിച്ചു കൊടുക്കുക എന്നതായിരുന്നു എന്റെ പ്രധാന ലക്ഷ്യം. അത് പക്ഷേ അദ്ദേഹം അറിയാതെ പോയി. അതുകൊണ്ടാണ് അദ്ദേഹം എന്നോട് പറയാതെ പോയത്. मैंने മുഖ്യ ഉസീ കോ ജാന ജോ വേ മൻ മേ ലാത്തെ, ജോ വേ മൻ മേ ലാത്തെ, അദ്ദേഹത്തിന്റെ മനസ്സിൽ എന്താണോ ആഗ്രഹം, मैंने മുഖ്യ ഉസീ കോ ജാന, അതാണ് എനിക്ക് ഏറ്റവും ഫേവറേറ്റ് ആയിട്ടുള്ള കാര്യം, ഞാനത് ചെയ്തു കൊടുത്തേനെ. അപ്പോൾ യഹാ യശോധരയുടെ ഒരു സ്വാർത്ഥതയില്ലാത്ത ഒരു സ്നേഹം, ഒരു സമർപ്പണ ഭാവമാണ് കവി കാണിക്കുന്നത്. സഖി വേ മുസ്സേ കെഹക്കർ ജാത്തേ, എന്നാലും എനിക്കൊരു ദുഃഖമുണ്ട്, എന്നോട് പറയാതെ പോയല്ലോ. പിന്നെ യശോധര ഇങ്ങനെ പറയാണ്, സ്വയം സുസജ്ജിത് കർക്കെ ഷൻ മേ പ്രിയതം കോ പ്രാണോ കെ പൺ മേ ഹമീ ഭേജ് ദേത്തി ഹൈ റൺ മേ. അരേ നമ്മൾക്ക് ഞങ്ങൾ ക്ഷത്രിയ സ്ത്രീകളാണ്, നമ്മൾ ഞങ്ങളുടെ രക്തത്തിൽ തന്നെ ഉള്ളതാണ്. എന്തേലും പെട്ടെന്ന് ഒരു യുദ്ധത്തിന് പോകണമെങ്കിൽ ഞങ്ങൾ ഞങ്ങളുടെ പ്രിയതമെ പ്രിയതമനെ ഞങ്ങൾ പെട്ടെന്ന് തിലക്കൊക്കെ ഇട്ട് പൂജ ഒക്കെ ചെയ്ത് ധൈര്യമായിട്ട് വിജയിയായിട്ട് വരാനെന്നും പറഞ്ഞാണ് ഞങ്ങൾ വിടുന്നത്. അത് ഞങ്ങളുടെ ക്ഷത്രിയ ധർമ്മമാണ്. ഹം സ്വയം സുസജ്ജിത് കർക്കെ, സുസജ്ജിത് കർണ എല്ലാ ഒരുക്കങ്ങളോടുകൂടി, ഷൺമേ നിമിഷത്തിനകം. ഇപ്പം യുദ്ധം വരുന്നത് പണ്ടത്തെ കാലത്തൊക്കെ യുദ്ധം വരുന്നത് അറിയിച്ചുകൊണ്ടൊന്നുമല്ല, പെട്ടെന്നായിരിക്കും ചിലപ്പോൾ യുദ്ധം വരുന്നത്. അപ്പം ഈ ക്ഷത്രിയ സ്ത്രീകൾ ഒരുങ്ങി നിൽക്കും. ഇപ്പം നമ്മൾ ചില ഫിലിംസിലൊക്കെ സഞ്ജയ് ലീല ബൻസാലിയുടെ പത്മാവത്ത് കാണണം നിങ്ങൾ. രാജ്പൂത് സ്ത്രീകളുടെ, ക്ഷത്രിയ സ്ത്രീകളുടെ ധൈര്യം, രാജസ്ഥാൻ ആ ഏരിയയിലൊക്കെ പണ്ട് സതി അനുഷ്ഠിച്ചിരുന്ന നാടാണ്. ജീവനോടുകൂടി സ്ത്രീകൾ ഭർത്താവിന്റെ ചിതയിലും ചാടുമായിരുന്നു. അതുപോലെ തന്നെ രാജാക്കന്മാർ ഏതെങ്കിലും കാരണവശാൽ തോറ്റാൽ അവരുടെ റാണിമാർ റാണിമാർ ഒന്നീ കിണറ്റിൽ ചാടുമായിരുന്നു, അല്ലെങ്കിൽ തീയിലെടുത്ത് ചാടുമായിരുന്നു. അവർക്കങ്ങനെ ഭയങ്കര ധൈര്യമുള്ള സ്ത്രീകളായിരുന്നു. അപ്പോൾ യശോധര പറയുന്നത് മേ ക്ഷത്രിയ ധർമ്മ കെ നാത്തെ മേ സ്വയം സുസജ്ജിത് കർക്കെ, ഞാൻ സ്വയം അദ്ദേഹത്തെ അദ്ദേഹത്തിന്റെ ലക്ഷ്യപ്രാപ്തിക്ക് വേണ്ടി ഉള്ള യാത്രയിലേക്ക് ഞാൻ സ്വയം അതിനെ ഒരുക്കുമായിരുന്നു. ഹമീ ഭേജ് ദേത്തി ഹെ റൺ മേ, റൺ എന്ന് വെച്ചാൽ യുദ്ധം. യുദ്ധം വരുമ്പം ഞങ്ങൾ അങ്ങനത്തെ ഒരു എമർജൻസി വരുമ്പം ഞങ്ങൾ സ്വയം അവരെ ഒരുക്കി വിടാറുണ്ട്. കിസ്കെ ലിയെ ശാസ്ത്രധർമ്മ കെ നാത്തെ, ക്ഷത്രിയ ധർമ്മം പാലിക്കാൻ വേണ്ടി ഞങ്ങളങ്ങനെ ചെയ്യാറുണ്ട്. കെ നാത്തെ മത്ലബ് അതിനു വേണ്ടി. സഖി വേ മുസ്സെ കെഹക്കർ ജാത്തെ, സഖി പക്ഷെ ഒരു ദുഃഖമേ ഉള്ളൂ, പറഞ്ഞിട്ട് പോയിരുന്നെങ്കിൽ.
ഹുവാ ന യഹ ഭീ ഭാഗ്യ അഭാഗ കിസ് പർ വിഫൽ ഗർവ് അബ് ജാഗ. എനിക്ക് അത്രയും പോലും ഒരു ഭാഗ്യം, എന്റെ ഭാഗ്യം തന്നെ, ഉം, ആ, എന്റെ ലക്ക് തന്നെ അൺലക്കായി മാറി. എന്ന് വെച്ചാൽ എന്നെ വളരെ ഇഷ്ടപ്പെട്ടിരുന്ന, ഞാൻ വളരെ ഇഷ്ടപ്പെട്ടിരുന്ന സിദ്ധാർത്ഥ് എന്നെ ഇട്ടിട്ടങ്ങ് പോയി. അപ്പം അബ് മേ ഗർവ് കർക്കെ, എനിക്ക് അഹങ്കരിക്കാൻ ഇപ്പോൾ ഒന്നുമില്ല. ഒരു ഗണ ഒരു സമയത്ത് ഞാൻ അഹങ്കരിച്ചിരുന്നു. കാരണം ഇത്രയും നല്ലൊരു രാജകുമാരന്റെ ഭാര്യയായിട്ട് അദ്ദേഹത്തിന്റെ മനസ്സിൽ സ്ഥാനം പിടിച്ച ഒരു സ്ത്രീയായിട്ട് എനിക്ക് അഭിമാനം ഉണ്ടായിരുന്നു. ലേക്കിൻ മേരാ ഭാഗ്യ ഹി അഭാഗ ഹെ, എന്റെ ലക്ക് തന്നെ അൺലക്കാണ്. അഭാഗ അൺലക്ക്. കിസ് പർ വിഫൽ ഗർവ് അബ് ജാഗ, ഇനി എനിക്ക് അഹങ്കരിക്കാനും ഒന്നുമില്ല. ജിസ്നെ അപ്നായ താ ത്യാഗ രഹേ സ്മരൺ ഹിയാത്തെ. ഇതിൽ പരം ഒരു അപമാനം ഒരു സ്ത്രീ കൊണ്ടാവാനുമില്ല. കാരണം ജിസ്നെ അപ്നായ താ, ആരാണോ നമ്മളെ കൈപിടിച്ച് ആ, നമ്മൾക്ക് വിവാഹത്തിന്റെ പന്തലിൽ ആ, അഗ്നിസാക്ഷിയായി ആരെ ആരാണോ സ്വീകരിച്ചത് അവർ തന്നെ ത്യാഗ് ദേന, ഏ, വേറെ ആരുമല്ല, സ്വന്തക്കാർ ത്യാഗന. രഹേ സ്മരൺ ഹിയാത്തെ Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate. അതെനിക്ക് ഓർത്തോർത്ത് പിന്നെയും അദ്ദേഹത്തെ ഓർമ്മയും വരുന്നു. മറുവശത്ത് എന്റെ ഭാഗ്യം തന്നെ ആ, അഭാഗ്യമായിട്ട് മാറിയല്ലോ എന്നാലോചിച്ച്, എന്റെ സ്വന്തം വ്യക്തി തന്നെ എന്നെ ത്യജിച്ചല്ലോ എന്നാലോചിച്ച് Sakhi Ve Mughse Kahkar Jate. പക്ഷെ ഒരു ദുഃഖമേ ഉള്ളൂ, പറഞ്ഞിട്ട് പോകാമായിരുന്നു. നയൻ ഉൻഹേ ഹെ നിഷ്ഠുർ കഹത്തെ പർ ഇൻസെ ജോ ആസൂ ബഹത്തെ സദയ ഹൃദയ വേ കൈസേ സഹത്തെ ഗയേ തരസ് ഹി ഖാത്തെ. എന്റെ നയൻ, എന്റെ കണ്ണുകൾ അദ്ദേഹത്തിനെ നിഷ്ഠുരനെന്നേ വിളിക്കൂ. കാരണം എന്റെ കണ്ണുകൾക്ക് അദ്ദേഹത്തിനെ കണ്ട് അദ്ദേഹത്തിന്റെ രൂപം കണ്ട് ആസ്വദിച്ച് മതിയായില്ല. എന്നുവെച്ചാൽ ഇവരുടെ വിവാഹം കഴിഞ്ഞ് അധികം നാളായുമില്ല. ഒരു കൊച്ചു കുട്ടിയാണ് രാഹുൽ, മകനൊരു കൊച്ചുകുട്ടിയാണ്. അപ്പം എന്റെ നയൻ, എന്റെ കണ്ണുകൾക്ക് എത്ര കണ്ടാലും മതി വരാത്ത തന്റെ പ്രിയൻ വിട്ടിട്ട് പോയതിൽ വിഷമമുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് അത് എന്റെ നയൻ അദ്ദേഹത്തെ നിഷ്ഠുരെന്ന് വിളിച്ചേക്കാം. പർ ഇൻസേ ജോ ആസൂ ബഹത്തെ സദയ ഹൃദയ വേ കൈസേ സഹത്തെ. പക്ഷേ ഈ കണ്ണുകളിൽ നിന്ന് ആ, ഒഴുകുന്ന കണ്ണുനീര് കണ്ട സദയഹൃദയനായ അദ്ദേഹം ഒരിക്കലും സഹിക്കത്തില്ല. സ വളരെ ലോലഹൃദയനായിരുന്നു സിദ്ധാർത്ഥൻ. ഒരു മരണം, ഒരു ദുഃഖം, ഒരു ആം, വാർദ്ധക്യ സഹജമായ ആ, ബുദ്ധിമുട്ടുകൾ ആരുടെയും കണ്ടു നിൽക്കാൻ പറ്റാത്തൊരു ഹൃദയമായിരുന്നു സിദ്ധാർത്ഥന്റേത്. ഒരു രാജകുടുംബത്തിൽ പെട്ടതായിരുന്നെങ്കിലും യുദ്ധമൊന്നും വയലൻസ് ഒന്നും അദ്ദേഹത്തിന് ഇഷ്ടമല്ലായിരുന്നു. വളരെ ലോലഹൃദയമായിരുന്നു. അപ്പോൾ യശോധര പറയാണ്, എന്റെ കണ്ണുകൾ അദ്ദേഹത്തിനെ നിഷ്ഠുരനെന്ന് വിളിച്ചെങ്കിലും വിളിക്കുന്നെങ്കിലും ആ, എന്റെ കണ്ണുകളിൽ നിന്ന് ഒഴുകുന്ന ആസു കണ്ണുനീര് കണ്ടാൽ അദ്ദേഹം ഒരിക്കലും സഹിക്കില്ല. ഗയേ തരസ് ഹി ഖാത്തെ. തരസ് ഖാന അദ്ദേഹത്തിന് എന്നോട് വളരെ ദയ തോന്നുമായിരുന്നു എന്റെ കണ്ണുകളിലെ കണ്ണുനീര് കണ്ടിരുന്നെങ്കിൽ. സഖി വേ മുത്സേ കെഹക്കർ ജാത്തെ. എന്നാലും പറഞ്ഞിട്ട് പോയിരുന്നെങ്കിൽ ഇത്രയും ദുഃഖം ഉണ്ടാവില്ലായിരുന്നു എനിക്ക്.
ജായേ സിദ്ധി പാവേ വേ സുഖ് സേ. പിന്നെ അവസാനം യശോധര തന്റെ വിധിയോടൊരു ടേംസിലെത്തുകയാണ്. ജായേ പോട്ടെ, സിദ്ധി പാവേ വേ സുഖ് സേ, അദ്ദേഹം ഉദ്ദേശിക്കുന്ന സിദ്ധി കിട്ട- അദ്ദേഹത്തിന് നേട നേടാൻ കഴിയട്ടെ. ദുഃഖി നഹോ ഇസ് ജൻ കെ ദുഃഖ് സേ, എന്റെ ദുഃഖം കാരണം അദ്ദേഹത്തിനൊരു ദുഃഖം വരാൻ പാടില്ല. ഉപാലംബ് ദൂ മേ കിസ് മുഖ് സേ, ഞാൻ എന്ത് ഏഹ്, അതുകൊണ്ടാണ് അദ്ദേഹത്തിനെ കംപ്ലൈന്റ് ചെയ്യുന്നത്. ഉപാലംബ് ദേന സ്നേഹം നിറഞ്ഞ ഷിക്കായത്ത് കംപ്ലൈന്റ് ചെയ്യുക. ആജ് അധിക് വേ ഭാത്തെ, ഇന്ന് എനിക്ക് ആക്ച്വലി അദ്ദേഹം അടുത്തില്ലാത്തത് കാരണം എനിക്ക് കൂടുതൽ അദ്ദേഹത്തിനെ ഓർമ്മ വരുന്നു. വിരഹത്തിൽ ഞാൻ അദ്ദേഹത്തിനെ കൂടുതൽ സ്നേഹിക്കുന്നു. അതുകൊണ്ട് എനിക്ക് ഉപാലംബ് തേ കൊടുക്കാനും പറ തോന്നുന്നില്ല, എനിക്ക് കംപ്ലൈന്റ് ചെയ്യാനും തോന്നുന്നില്ല. ജായേ സിദ്ധി പാവേ വേ സുഖ്സെ, പോട്ടെ അദ്ദേഹത്തിന് സിദ്ധി നേടുന്നെങ്കിൽ നേടട്ടെ. ദുഃഖി ന ഹോ ഇസ് ജൻ കെ ദുഃഖ് സേ, എന്റെ ദുഃഖം കാരണം അദ്ദേഹത്തിനൊരു തടസ്സമാവാൻ പാടില്ല. സഖി വേ മുസ്സെ കെഹക്കർ ജാത്തെ ഗയെ ലോട്ട് ഭി വേ ആവേങ്കെ കുച്ച് അപൂർവ അനുപം ലാവേങ്കെ. അവസാനം ഈ ക- കവിതയുടെ കവിതാംശത്തിന്റെ എൻഡിലേക്ക് വരുമ്പം യശോധര പറയാണ്, ജബ് വോ യേ സബ് ചോഡ്കർ ഗയെ ഹേ, എന്നെ എന്റെ മോനെ ഈ യൗവന സമയത്ത് ഈ കുടുംബജീവിതം വിട്ടിട്ട് പോയപ്പോൾ കുച്ച് അപൂർവ അനുപം ലാവെങ്കെ, ഇതിനേക്കാളും വലിയ എന്തോ അപൂർവമായ അനുഭവമായ യുണീക്കായ എന്തോ ഒരു സിദ്ധി അദ്ദേഹം നേടാനായിരിക്കും അദ്ദേഹം പോയത്. അല്ലെ ഇതെല്ലാം ഈ പ്രൈം ടൈമിൽ ഒരു രാജകുമാരൻ ഇട്ടിട്ട് പോവാന്ന് വെച്ചാൽ रोते प्राण उन्हें पावेंगे, वे जब भी आएंगे लौट के, अगर वे आएंगे तो मुझे रोते ही पाएंगे, ഞാൻ അപ്പോഴും കരഞ്ഞുകൊണ്ടിരിക്കുകയായിരിക്കും. പർ ക്യാ ഗാത്തേ ഗാത്തേ സഖി വേ മുസ്സെ കെഹക്കർ ജാത്തേ. എന്നാലും യശോധര പറയാണ്, സഖി ഒരു ദുഃഖമേ ഉള്ളൂ, ആ പോകുന്ന പോക്കിനൊന്ന് ഒരു യാത്ര മൊഴി ചൊല്ലിയിട്ട് പോകാമായിരുന്നു, ഈ ദുഃഖം എനിക്ക് സഹിക്കാൻ പറ്റുന്നില്ല. सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की Kavita Jago Phir Ek Baar-. जागो फिर एक बार, प्यार जगाते हुए हारे सब तारे तुम्हें, अरुण पंख तरुण किरण खड़ी खोलती है द्वार, जागो फिर एक बार। आंखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी, आंखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी, बंद कर पाखें पी रही है मधु मौन, अथवा सोई कमल कोरकों में बंद हो रहा गुंजार, जागो फिर एक बार। अस्ताचल चले रवि शशि छवि विभावरी में, चित्रित हुई है देख यामिनी गंधा जगी, एकटक चकोर कोर दर्शन प्रिय, आशाओं भरी मौन भाषा बहुभावमयी।
घेर रहा चंद्र को चाव से शिशिर भार व्याकुल कुल, खुले फूल झुके हुए आया कलियों में मधुर, मद उर यौवन उभार, जागो फिर एक बार। पीयू रव पपीहे प्रिय बोल रहे, सेज पर विरह विदग्धा वधु, याद कर बीती बातें रातें मन मिलन की। मूंद रही पलकें चारु नयन जल ढल गए, लघुतर कर व्यथा भार, जागो फिर एक बार। सहृदय समीर जैसे पोछो प्रिय नयन नीर, शयन शिथिल बाहें भर स्वप्निल आवेश में। आतुर उर वसन मुक्त कर दो सब सुप्ति सुखोन्माद हो, छूट छूट अलस फैल जाने दो पीठ पर, कल्पना से को मन ऋतु कुटिल प्रसार कामी केश गुच्छ। तन मन थक जाएं मृदु सुरभि सी समीर में, बुद्धि बुद्धि में हो लीन मन में मन जी जी में। एक अनुभव बहता रहे उभय आत्माओं में, कब से मैं रही पुकार, जागो फिर एक बार। उगे अरुणाचल में रवि, आई भारती रति कवि कंठ में। क्षण क्षण में परिवर्तित होते रहे प्रकृति पट, गया दिन आई रात, गई रात खुला दिन। ऐसे ही संसार के बीते दिन पक्ष मास वर्ष कितने ही हजार, जागो फिर एक बार। उगे अरुणाचल में रवि, आई भारती रति कवि कंठ में। क्षण क्षण में परिवर्तित होते रहे प्रकृति पट, गया दिन आई रात, गई रात खुला दिन। ऐसे ही संसार के बीते दिन पक्ष मास वर्ष कितने ही हजार, जागो फिर एक बार। जागो फिर एक बार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता है, जो एक उद्बोधन गीत है, एक जागरण गीत। किसको जगाने के लिए? सुप्तावस्था में लीन अकर्मण्यता की बेड़ियों से जकड़े भारतवासियों को जगाने का गीत है। कविता की ओर जाने से पहले थोड़ी पृष्ठभूमि जान लेना ज़रूरी है। ये कविता छायावादी युग में लिखी गई थी। सन 1920 से 1936 तक, 1920 टू 1936, वो उस काल को छायावादी युग कहते हैं।
युग की विशेषता यूँ थी कि सदियों से रूढ़िग्रस्त भारत ने एकाएक अपने आप को वैज्ञानिक समृद्धि से पूर्ण पाश्चात्य सभ्यता के सम्मुख खड़ा पाया, तो उसे अपने और युग के बीच उस गहरी खाई का एहसास हुआ। ध्यान देने की बात है कि भारत में विज्ञान और यंत्रों का विकास सहज स्वाभाविक रूप से उसके अपने प्रयासों के फलस्वरूप नहीं हुआ था, अपितु ये यहाँ साम्राज्यवाद के साथ आए और भारतीय विकास का साधन बनकर नहीं वरन शोषण का साधन बनकर आए। अंग्रेज़ों ने देश में संचार व्यवस्था, यातायात, यांत्रिकता और नई शिक्षा पद्धति की स्थापना की और अंग्रेज़ों के प्रभाव और अंग्रेजी से प्रभावित बंगला साहित्य के संपर्क ने व्यक्तिवादी भावना को जगाया, जिससे व्यक्ति का अहम उद्दीप्त हुआ। इस नई शिक्षा ने अनंत संभावनाओं को उजागर तो किया, किंतु उनको साकार करने के अवसर नहीं के बराबर थे। फलस्वरूप असफलता और कुंठा जनता में लक्षित होने लगी और देश को पराधीनता से मुक्त करने का जो दायित्व था वे उनको मानो भुला बैठे, मानो सुप्तावस्था में हो। गुलामी में जी रहे हैं लेकिन कायरतावश उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा रहे। कुछ तो अंग्रेजी सीखकर अपने आप को अंग्रेज़ भी मान बैठने लगे। भारतवासियों को इस सुप्तावस्था से जगाने का दायित्व कवियों ने उठाया। राष्ट्रीय जागरण एवं देशभक्ति जगाने के लिए कई गीत लिखे गए उस दौर में। जैसे माखनलाल चतुर्वेदी जी ने कैदी और कोकिला में यूँ लिखा, क्या देख न सकती जंजीरों का गहना, हथकड़ियों क्यों यह ब्रिटिश राज्य का गहना। पता है, भारत एक ज़माने में सोने की चिड़िया कहलाई जाती थी, प्राकृतिक वैभव से भरपूर्ण। उस वैभव एवं समृद्धि का याद दिलाते हुए कवि निराला ने दिल्ली कविता में यूँ लिखा, क्या यह वही देश है भीमार्जुन आदि का कीर्ति क्षेत्र। बालकृष्ण शर्मा नवीन ने यूँ लिखा भिखमंगे कविता में, ओ भिखमंगे अरे पराजित, ओ मल्लूम अरे चिरदोहित, तू अखंड भंडार शक्ति का, जाग रे निद्रा सम्मोहित। तो इस निद्रा से जगाने का काम कवि करते थे उस समय। तो आप समझ गए होंगे ये जागरण गीत निराला जी ने क्यों लिखा, ये समय की मांग थी। कवि इस बात से काफ़ी खिन्न थे कि देश पराधीन है, वे तो उससे दुखी थे और इस बात से ज़्यादा दुखी थे कि भारतवासी सुप्तावस्था में थे।
निराला ने अपनी इस कविता में जागो फिर एक बार में प्राकृतिक उपमानों के सहारे काफ़ी रोचक रूप से, काफ़ी काल्पनिकता लिए हुए ये भारतवासियों पर ये इशारा किया है। इसके ये जो काव्यांश है, इसकी इन पंक्तियों से ही पता चल जाता है कितनी सौंदर्यात्मक रूप से, कलात्मक रूप से उन्होंने भारतवासियों की ओर इशारा किया। वे कहते हैं, आँखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी। अली, ये जो भ्रमर है, भ्रमर और ये जो कमल, इसका संबंध काफ़ी चर्चित है। कवि कविगण करते आते हैं कि भ्रमर जो है, जो कमल के ऊपर बैठ जाता है मधु के मधु के लोभवश, और होता यह है कि इतना रम जाता है मधु के माधुर्य में कि वो वहीं आँखें मूंद कर पूरे संसार को भूल कर वहीं बैठ जाता है। तो यहाँ भारतवासियों की सुप्तावस्था में भारतवासियों की आँखें भी उस कमल में बैठे भ्रमर के समान है। आँखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी, तुम फंस गए हो मधु की गलियों में। और फिर यूँ आगे बढ़ती है कविता, बंद कर पाखें पी रही है मधु मौन। तुम अपनी पाखें बंद कर रहे हो, तुम्हारी पंख बंद हो गए हैं। भ्रमर ना वो उड़ना भी नहीं चाहता, वो कमल के मधु में इतना रम जाता है कि उसके पंख बंद हो जाते हैं। तो कवि कहते हैं जब तुम्हारे पंख ही नहीं, उड़ नहीं पा रहे हो, मतलब तुम पराधीन हो, तो तुम्हारी पूरी स्वतंत्रता ही चली गई। अब इस मधु में लीन होने से क्या फ़ायदा, जब तुम्हारी पांखें बंद हो रही हैं, तुम पी रहे हो मधु मौन, मौन होकर तुम पी रहे हो। फिर यूँ और आगे कहते हैं, बंद हो रहा गुंजार, जागो फिर एक बार। तुम्हारी गुंजार बंद हो रही है। जब भ्रमर का गुंजार ही बंद हो रहा है, मतलब कि एक राष्ट्र की जब वाणी ही नष्ट हो रही है, राष्ट्र अपने आप से कुछ कह नहीं पा रहा है, अपने बल पर कुछ नहीं कह पा रहा है, मतलब वो अपना अस्मिता खो चुका है। तो ऐसे में जागो फिर एक बार, आँखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी, बंद कर पाखें पी रही है मधु मौन। यूँ चलती है कविता। कई प्राकृतिक उपमानों का प्रयोग इस प्रकार कवि ने इसमें किया है, जैसे एक पपीहा पक्षी की बात कही है। पपीहा पक्षी एक छोटी सी पक्षी है, कोयल के समान, जो गाती है, और उसके गीत में ये एक विशेषता लिए हुए है कि जब वो गाती है तो ऐसे हमें सुनने में लगता है कि पी कहाँ पी कहाँ, ऐसे लगता है उसका जो वो वॉइस होता है। तो कवि कहते हैं प्रियतम कहाँ प्रियतम कहाँ, ऐसे ये कह रही है। ये एक कविगण कहते हैं। तो फिर ये रात भर यही कहती जाती है, पी कहाँ पी कहाँ। तो कवि कहते हैं जैसे पपीहा को अपने प्रियतम के प्रति एकनिष्ठ प्रेम है, ऐसे नहीं कि एक दो बार पी कहाँ पी कहाँ करके रुक जाती है, कहती जाती है। अब ये पक्षी पपीहा ऐसी है कि रात भर ये ऐसे कहती है, तो इसे अंग्रेजी में इसे ब्रेन फीवर बर्ड कहा जाता है, मस्तिष्क ज्वर पक्षी भी कहा जाता है। मतलब कह कह कर ये माथा एकदम से हो जाता है, इतना इतनी बार कहती है पी कहाँ पी कहाँ। तो कभी उस पपीहा से के जैसे भारतवासियों को होना चाहिए कि हमें स्वतंत्रता चाहिए, ये नारा लगातार लगाना चाहिए आदमी। अब मनुष्य को ये चाहिए, भारतवासियों को, ऐसे नहीं कि एक दो बार नारे लगा दिए और अपने आराम से बैठ गए घर में। निरंतर प्रयास करना चाहिए पपीहा के समान। और फिर चकोर पक्षी की बात कही है, जो स्वाति नक्षत्र के, जो कहा जाता है ऐसे मिथिकल है, मिथोलॉजी है कि स्वाति नक्षत्र के बूंद से ही वही ये खाती है, मतलब कि उसी जल को ग्रहण करती है स्वाति नक्षत्र के, और नहीं तो वो नदी तालाब कहीं का भी पानी स्वीकार नहीं करती, चाहे वो प्यासी ही क्यों ना मर जाए। तो चकोर और चांद का संबंध है, वैसे ही भारतवासी को होना चाहिए। ऐसे कवि यूँ कई उदाहरण देकर प्रकृति में जो भी बदलाव आते हैं उसके उदाहरण दे देकर कविता अंत में यूँ होती है कि दिन आया रात आई, गई रात खुला दिन, ऐसे ही संसार में बीते दिन पक्ष मास वर्ष कितने ही हजार बीत गए, लेकिन भारतवासी तुम अभी तक नहीं जागे, जागो फिर एक बार। ऐसे ये कविता अपने अंत में कहती है कि जागो फिर एक बार, ऋतुएं बदलती हैं, अरुणाचल में रवि अस्त हो रहा है, प्रकृति पट बदल रही है, क्षण क्षण में प्रकृति परिवर्तित हो रही है, और एक तुम ही हो जो सो रहे हो, जागो फिर एक बार। ये चलो हम कविता की ओर चलते हैं। जागो फिर एक बार, प्यार जगाते हुए हारे सब तारे तुम्हें, अरुण पंख तरुण किरण खड़ी खोलती है द्वार, जागो फिर एक बार। देखो सभी जीव जंतु जब सोते हैं रात को और सुबह उठ जाते हैं, मतलब कि जब सूरज उगता है तो उठ जाते हैं, लेकिन यहाँ तो भारतवासी सोया हुआ है, सुप्तावस्था में है, आलस्य में है, अपने कर्तव्य बोध को भूलकर सो रहा है।
गुलामी की जंजीरों में बंधा है, लेकिन आराम से सो रहा है। तो ऐसे में कवि कहते हैं, जागो, कृपा करके जागो। देखो, प्यार जगाते हुए हारे सब तारे तुम्हें। रात में जितने भी तारे थे तुम्हें जगाने की कोशिश करते रहे, टिमटिमाते हुए तारे अपने प्रकाश से तुम्हें जगाने की कोशिश करते रहे, तुम्हें याद दिलाने की कोशिश करते रहे कि तुम्हें जागने का समय हो गया है। प्यार जगाते हुए हार गए वे सब। अरे कितने प्यार से उन्होंने तुम्हें जगाने की कोशिश की, लेकिन फल क्या हुआ, वो हार गए। अब उन, उनके चले जाने का समय हो गया। देखिए, प्रकृति का एक नियम है, रात में तारे आते हैं, उसके बाद सुबह होते ही तारे एकदम से लुप्त हो जाते हैं। अब कौन आया है? अरुण आया है। अरुण पंख तरुण किरण, सूरज आया है अरुण, और वो अपने लाल पंख मानो फैला रहा है। उसके जो तरुण किरण है, जो किशोर अवस्था के जो किरण है, मतलब कि जो सुबह की बेला की प्रथम किरण है, वो एकदम तरुण होता है, युवावस्था में होता है। और उस तरुण किरण को कवि ने यूँ कल्पना किया है, मानो लाल पंख से कोई खड़ी खोलती है द्वार, मानो कोई द्वार खोल रहा हो। सूरज की प्रथम किरणें, लाल किरणें जब पड़ती हैं तो कवि ये कल्पना करते हैं कि सूरज मानो अपने लाल पंखों को फैलाकर द्वार को खोल रहा है और भारतवासियों को कह रहा है, कृपा करके जागो, जागो फिर एक बार। तुम्हारी जो अतीत है, तुम्हारी जो संस्कृति है, इतना वैभवपूर्ण है, लेकिन उस वैभवपूर्ण संस्कृति को भी एकदम से भूलने वाले तुम सो रहे हो। तुम्हें प्यार से जगाते जगाते देखो तारे हार गए और वो चले गए तारे। अब अरुण आया है, अरुण अपने लाल पंखों को फैलाकर अपनी किरणों से मानो खड़ी खोलती है द्वार, मानो तुम्हें उठ आने के लिए, तुम्हारे आगमन के लिए कोई द्वार खोल रहा हो सूरज अपने लाल किरणों से। और ये मानो सूरज ये पुकार कर कह रहा हो, जागो फिर एक बार। कविता काफ़ी कल्पनामयी, प्राकृतिक उपमानों से भरी हुई आगे बढ़ती है। आंखें अलियाँ सी किस मधु की गलियों में फंसी, बंद कर पाखें पी रही हैं मधु मौन, अथवा सोई कमल कोरकों में।
बंद हो रहा गुंजार, Jago Phir Ek Baar-. देखो ये, अ, जो कमल के पुष्प में एक भ्रमर का मधु पीना और मधुमस्त होकर, मधु में एकदम ल-, लीन होकर वहीं बैठे रहना, उसका गुंजार भी नष्ट हो जाता है और वो मधु पी पी कर इतना मतवाला हो जाता है वो भ्रमर, वो कमल के अंदर ही एकदम से मधु पी पी कर रह जाता है। और सबको पता है रा-, शाम होते ही कमल अपनी पंखुड़ियाँ बंद कर लेता है। तो ये कवि कल्पना, अ, कई कविताओं में, हिंदी कविताओं में देखा गया है कि मधु का रस पीना कमल में और इतना उन्मत्त हो जाना कि अपने कर्तव्य को भूलकर भारतवासी भी वैसे ही है। कवि कितने काव्यात्मक रूप से कहते हैं। प्रथम दृष्टया कोई ये कविता पढ़ता है तो ये पता ही नहीं चलता कि ये उन आलस्य से पूर्ण कायर भारतवासियों को, अ, इंगित करके लिखा गया है। ये, ये जो पंक्तियाँ हैं। आँखें अलियों सी, देखो तुम्हारी आँखें उस अली के समान है। अली मतलब जो भ्रमर है। आँखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी। जिस प्रकार एक भ्रमर कमल के जो मधु के वो जो मिठास में फंसकर बैठ जाता है, वैसे ही तुम्हारी आँखें हैं। तुम्हारी आँखें तो इतनी मदमस्त लग रही हैं। देखिए एक समय था जब भारतवासी ये जो अंग्रेज़ों की पराधीनता को सहते हुए भी, अंग्रेज़ों की जो सुविधाएँ मिल रही थी, जो यातायात के हो या फिर उनके जीवन में जो एक, अ, निखार आया था, वो उसे, उसका आस्वादन भी करने लगे थे कुछ भारतीय। ये नहीं जान रहे थे कि वो पराधीनता के बीच ये सब, इस सब का आस्वादन कर रहे हैं। तो कवि यही, ये, यही इंगित करते हैं कि जिस प्रकार मधु कमल के जो, अम, ने, मधु नहीं, जिस प्रकार भ्रमर कमल के उस मधु को चूसता हुआ एक अलग अलौकिक आनंद का अनुभव करता है, और लेकिन अंत में क्या होता है, वो भ्रमर अपना गुंजार भी भूल जाता है, बंद हो रहा गुंजार, उसकी गुंजार नष्ट हो जाती है और कमल कोरकों में वह बंद हो जाता है, वो बंदस्त हो जाता है, वो पराधीन हो जाता है। उसी प्रकार कवि कहते हैं, हे भारतवासियों, तुम अभी बड़े आराम से ये जो अंग्रेज़ों की गुलामी को सह रहे हो बड़े आराम से, इसमें क्या होगा, तुम्हारी अपना स्वर नष्ट हो जाएगा, तुम्हारी स्वतंत्रता नष्ट हो रही है, ये समझो और जागो फिर एक बार। तुम्हारी आँखें मदमस्त हैं, इस पराधीनता में भी तुम आराम से रह रहे हो कायर होकर। तुम्हारी आँखें अलियों सी हैं, वे भ्रमर के समान है जो मधु की गलियों में फंस गई है, जो मधु की मधुरता में इतनी फंस गई है कि बंद कर पाखें पी रही है मधु मौन। जिस प्रकार अपनी पंखों को बंद कर, जब कोई भ्रमर अपने पंखों को बंद कर देता है, उसका गुंजार नष्ट हो जाता है, तो उसका मतलब क्या होता है? उसका प्राण ही नष्ट हो गया है। उसी प्रकार हे भारतवासियों, तुम जब पराधीन हो तो तुम अपने पंख फैलाना भूल जाओगे, तुम्हारा गुंजार नष्ट हो जाएगा, बस मधु ही पीते जाओगे और सोई कमल कोरकों में तुम उसमें सो जाओगे, सुप्तावस्था में हो जाओगे। तुम अपना अस्तित्व भूल रहे हो, तुम अपना अस्तित्व खो रहे हो। तो कवि कहते हैं अपने गुंजार को वापस ले लो, अपनी बंद पंखों को हटाकर उसे फैलाने की कोशिश करो और उस अली के समान मत हो, Jago Phir Ek Baar-. कवि फिर आगे बढ़ते हैं, कवि देखते हैं कि भारतीय जनता पर कोई असर नहीं पड़ रहा है, सभी पराधीनता को मानो उसका रस ले रहे हैं आराम से, पराधीन होकर ही खुश हैं। तो वे याद दिलाते हैं प्रकृति में जो बदलाव आता है उसकी ओर इंगित करते हुए वे याद दिलाते हैं कि देखो अस्ताचल चले रवि, रवि सूर्य पश्चिम की ओर डूबने के लिए चला गया है, अस्ताचल चले रवि। शशि छवि विभावरी में चित्रित हुई है देख, यामिनी गंधा जगी। देखो रात आ गई है और विभावरी में रात में शशि की छवि चित्रित हुई है। देखो रात हो गई है और रात में चंद्रमा भी आ गया है, चित्रित हुई है देख। और यामिनी गंधा जगी, जो रजनीगंधा है, जो रात को सुगंध फैलाती है, वो पुष्प है यामिनी गंधा, वो जग गई है, मतलब रात्रि का आगमन हो गया है, तभी यामिनी गंधा की सुगंध फैल रही है। और विभावरी में मतलब रात में देखो चंद्रमा की शशि दे, शशि की चंद्रमा की छवि देखने लायक है। और सूर्य अपना कर्म, कर्म करके अस्ताचल डूबने को चला गया है। देखो प्रकृति का एक नियम है, सूर्य का आना, फिर डूबना, फिर रात का आना, ये सब होने पर एक क्रम से चलता है। लेकिन भारतवासी इतने सब हो-, प्रकृति में जो हो रहे हैं उससे अनजान है, मानो वो तो आराम से अपनी ज़िंदगी जी रहा है पराधीन होकर भी, कायर के समान। और फिर चकोर का उदाहरण देकर कहते हैं, एक टक चकोर कोर दर्शन प्रिय, आशाओं भरी मौन भाषा बहुभावमयी, घेर रहा चंद्र को चाव से। अब ये चकोर जो पक्षी है इसके बारे में थोड़ी जानकारी हम देना चाहेंगे।
चकोर एक साहित्यिक पक्षी है, मतलब कि जिसके बारे में भारत के कवियों ने यह कल्पना कर रखी है कि ये पक्षी रात को चंद्रमा की ओर ताका करता है और अग्नि स्फुलिंगों को चंद्रमा के टुकड़े समझकर चुनता रहता है। चाँद और चकोर का प्रेम काफ़ी प्रसिद्ध है, कई कवियों ने इसका वर्णन किया है। इसमें वास्तविकता केवल इतनी है कि कीट भक्षी जो पक्षी होते हैं, जो जुगनू होता है ना, फायरफ्लाई, जिस उसे चकोर पक्षी अक्सर उसे चुग कर खा लेते हैं। और कवि ने यूँ ही कल्पना कर ली है कि चकोर और चाँद का प्रेम काफ़ी, चकोर एकटक होकर चाँद को देखता रहता है। वियोगी प्रेमी के रूप में दर्शाया है चकोर को, जो रात भर चंद्रमा को निहारता रहता है। तो यहाँ निराला जी ने भी चकोर को उदाहरण के रूप में लिया है। एकटक चकोर कोर दर्शन प्रिय, अपने प्रिय के दर्शन के लिए, अपने चाँद के दर्शन के लिए एकटक होकर ये चकोर पक्षी यूँ देखता रहता है। और आशाओं भरी मौन भाषा बहुभावमयी घेर रहा चंद्र को चाव से। वो आशाओं से भरी है, लेकिन मौन भाषा में वो भावमयी होकर चंद्रमा को चाव से देखता रहता है। मतलब उसके अंदर चंद्रमा के प्रति इतना एकनिष्ठ प्रेम है कि वो चकोर पक्षी और चकोर पक्षी का प्रेमी होना एकदम एकनिष्ठ प्रेम काफ़ी प्रसिद्ध है। तो यहाँ कवि का कवि इस और संकेत करते हैं कि जिस प्रकार चकोर पक्षी अपने चाँद के प्रति इतना भावुक है, इतना एकनिष्ठ प्रेमी है वो चाँद का कि उसे एकटक देखता रहता है, भारतीयों के मन में भी यही होना चाहिए कि हमारी स्वतंत्रता हमारे लिए सबसे प्रिय होना चाहिए। और जैसे चकोर पक्षी एकनिष्ठ होकर चाँद को देखता रहता है, भारतवासियों के मन में भी स्वतंत्रता मात्र हमारा लक्ष्य होना चाहिए और उसके लिए हमें पूरा का पूरा प्रयत्न करना चाहिए। और प्रकृति में और भी कई बदलाव आते हैं, जैसे सूर्य तो अस्त हो गया और शशि का आना, और इसके बाद शिशिर भार व्याकुल कुल खुले फूल झुके हुए, जो फूल खिल गए थे वो अपने ही भार से शिशिर काल में एकदम से झुक गए हैं मानो। और उसके बदले में आया कलियों में मधुर मद उर यौवन उभार, उन कलियों में एक मधुर यौवन उभर कर आया है। कलियों के हृदय में उर हृदय, उसमें एक यौवन उभर कर आया है। मतलब कि जहाँ फूल खिले हुए फूल अपने ही भार से झुक गए हैं, अब दूसरे कली का आना, दूसरे दिन कलियों का खिलना एक प्राकृतिक प्रक्रिया है।
तो यहाँ देखिए एक अवस्था है प्रकृति में कि फूल झुक गए हैं और ये जो युवा हैं, युवाओं को आगे आना है, मतलब कि जो खुले हुए फूल हैं वो झुक गए हैं, वो व्याकुल हैं, वो अपने ही भार से यदि झुक गए हैं तो भारतवासियों में यदि जो बुजुर्ग हैं उनके मन में शायद कहीं ये पनप रही होगी कि हमसे अब कुछ नहीं होने वाला, स्वतंत्रता शायद बहुत ही दूर की बात है। तो जिस प्रकार प्रकृति में फूल के झुक जाने के बाद कलियों में मधुर यौवन उभर कर आता है, उसी प्रकार भारतवासियों के युवाओं का ये दायित्व बनता है कि वो आगे आए और जिस प्रकार कलियों में मधुर मद यौवन उभार आता है, उसी प्रकार युवाओं, युवा शक्ति आगे बढ़कर आए और इस पराधीन भारत को स्वाधीन बनाए। जागो फिर एक बार। तो इस प्रकार प्रकृति के कई उपमानों को एक साथ लेकर कवि ये आह्वान करते हैं कि प्रकृति में ये सब जो चल रहा है, जो रवि का आना, शशि का आना, उसके बाद या यामिनी गंधा का सुगंध फैलाना, ये सब तुम्हें याद दिलाता है कि तुम्हें भी कुछ बदलाव लाना है अपने जीवन में। जैसे चकोर पक्षी होता है, वो एकटक होकर अपने प्रिय को देखता रहता है, उसी प्रकार तुम्हें भी अपनी स्वतंत्रता मात्र की चिंता करके आगे बढ़ना है। और इस अवस्था में यदि शिशिर भार व्याकुल कुल, खुले फूल झुके हुए, फूल जो खुल चुका है उसका तो एक कालक्रम हो गया है, वो अब झुक जाएगा शायद, लेकिन कलियों में जो मधुर उभार आता है यौवन में, वो युवाओं में आना चाहिए। जागो फिर एक बार। कविता यूं फिर आगे बढ़ती है। पियु रव पपीहे प्रिय बोल रहे, सेज पर विरह विदग्धा वधु, याद कर बीती बातें रातें मन मिलन की। अब ये जो पक्षी है, एक और पक्षी के बारे में कहते हैं। एक तो पहले चकोर पक्षी के बारे में कहा, अब पपीहा पक्षी के बारे में कहते हैं। इसकी एक, ये भी एक मिथिकल, इसकी एक ये पपीहा जो पक्षी है काफ़ी सुरीली आवाज़ में गाती है, सुरीली और बारीक होती है। और इसके बारे में कहा जाता है, लोगों का मानना है कि ये पपीहा केवल स्वाति नक्षत्र में होने वाली वर्षा का ही जल पीता है और अगर ये नक्षत्र बिन बरसे चला जाए तो यह पक्षी साल भर बिना पानी पिए रहता है, ऐसा कहा जाता है। कहा जाता है कि यह पक्षी केवल बारिश का पानी पीता है, यहाँ तक कि प्यास से मरने होने पर भी नदी, तालाब आदि के जल में यह अपनी चोंच नहीं डुबोता।
खास करके रात में, चांदनी रात में इसकी मस्ती भरी बोली गूंजती है। और जब ये इसकी जब मस्ती भरी बोली जब ये पपीहा पक्षी की गूंजती है तो सुनने वाले को ऐसे लगता है पी कहाँ पी कहाँ, ऐसे लगता है, मतलब प्रियतम कहाँ प्रियतम कहाँ, ऐसे कवि कल्पना करते हैं। पपीहा पक्षी जब गाती है पी कहाँ पी कहाँ, तो प्रियतम कहाँ, मेरे प्रियतम कहाँ, ऐसे। और रात में खासकर चांदनी रात में इसकी मस्ती इतनी गूंजती है कि इसे रात भर चिल्लाने के कारण पपीहे को मस्तिष्क ज्वर पक्षी अर्थात ब्रेन फीवर बर्ड भी कहा जाता है। तो ये है पपीहा पक्षी। तो कवि ने इसे पपीहा पक्षी की तरह, जैसे पपीहा पक्षी अपने प्रियतम की बात ही याद करता रहता है, और सेज पर विरह विदग्धा वधू, एक विरह में तपती हुई वधू अपने प्रियतम की प्रतीक्षा में याद कर बीती बातें, रातें मन मिलन की, वो अपनी बीती बातें अपने प्रियतम से मिलन के समय जो बातें हुई थी उसे याद कर विरह में रोती है। मूंद रही पलकें चारु नयन जल ढल गए। और ये जब ये विरह में रोती है आंखें मूंद करके, मूंद रही पलकें, नयन जल ढल गए, उसके नयनों से आंसू आ जाते हैं क्योंकि उसे याद आता है अपने प्रियतम के साथ बिताए गए वो मधुर क्षण। अब प्रियतम उसके पास नहीं है तो वो विरह में दग्ध है। लेकिन ऐसे में जब कुछ रो लेती है तो लघुतर कर व्यथा भार, तो उसका व्यथा, उसका व्यथा दुख, दुख का भार थोड़ा लघु हो जाता है, लघुतर थोड़ा हल्का हो जाता है। रो लेने से थोड़ा दुख कम हो जाता है, ये हम सब जानते हैं। ठीक उसी प्रकार कवि कहते हैं कि तुम्हारे ये जो दुख है पराधीनता का, तुम नहीं कर पा रहे हो, तुम स्वतंत्रता नहीं ले पा रहे हो, तुम्हारे में उतनी शक्ति नहीं है, ये थोड़ा रो लो, मतलब तुम अपने, अपनी कमज़ोरी को थोड़ा मान कर थोड़ा मन में रो भी लो तो तुम और ऊर्जा के साथ कर्मरत हो सकोगे। तो उससे उस, उस प्रकार आह्वान करते हैं कि जैसे पपीहा पक्षी केवल स्वाति जल का ही पान करता है, उसी प्रकार तुम्हारे मन में भी ये एकनिष्ठ प्रेम होना चाहिए अपने भारत को स्वतंत्र करने का। और दूसरी तरफ यदि कहीं तुम्हें पराजय की डर हो तो रोल थोड़ा मन में रो लो और तुम्हें नई शक्ति ऊर्जा बनकर तुम उस नववधू की तरह जो अपने प्रियतम के मिलन की बात याद करके रोती है तो उसके नयनों से जल ढल जाते हैं, तो उसमें क्या होता है, उसका व्यथा थोड़ा लघु हो जाता है। उसी प्रकार तुम चाहे तो अपनी कायरता की बात समझकर थोड़ा दुखी मना लो, उसके बाद कृपया करके जाग जाओ, Jago Phir Ek Baar-. ये कवि की एक विनती जैसी लगती है।
सहृदय समीर जैसे पोंछो प्रिय नयन नीर, शयन शिथिल बाहें भर स्वप्निल आवेश में। कवि कहते हैं जैसे समीर अर्थात पवन, हवा के बहने से हमारे आंसू पोंछ दिए जाते हैं, सहृदय समीर सहृदयतापूर्वक हमारे आंसू को पोंछ देता है। वैसे ही कवि भारत की जनता को अपना दुख भुलाने को कहता है। हम दुखी हैं, हमें कई तरह से सताया गया, पराधीन हैं, लेकिन उसे भूल जाना चाहिए। जैसे एक सहृदय पवन हमारे आंसू को सोख देता है, वैसे ही हमें हमारे दुख को भुला लेना चाहिए। अब दुखी ही बैठे रहकर कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। ठीक वैसे ही जैसे पवन आंसू पोंछ देता है, तुम्हारे दुख भी पोंछ दिए जाएं। और मोह निद्रा में मग्न हो जाने के कारण तुम्हारी बाहों में जो आलस्य फैल गया है, तुम्हारे बाह आलस्य के फलस्वरूप शिथिल हो गए हैं। शयन शिथिल बाहें, देखो सो सो कर निद्रा में पड़े हुए तुम्हारी बाहें शिथिल हो गई हैं। कोई व्यक्ति तभी कर्मरत होता है, उसकी बाहें उसे सबसे ज़्यादा उपयोगी होता है, तो वो बाहें ही शिथिल हैं सो सो कर निद्रा में, तो ऐसे में कैसे तुम कुछ कर पाओगे, कर्तव्य कैसे कर पाओगे। भर स्वप्निल आवेश में, तो इसमें ज़रूरी क्या है कि स्वाधीन होने का स्वप्न तुम्हारे अंदर आवेश जगाना चाहिए और तुम्हारी बाहों की शिथिलता उस आवेश में हट जाएगी और जोश में बदल जाएगी। देखो कैसे कवि कल्पना है। सहृदय समीर जैसे पोछो प्रिय नयन नीर, जैसे आंखों के नीर आंसुओं को सहृदय समीर हवा पोंछ देता है। और तुम्हारी जो शिथिल बाहें हैं, हमेशा निद्रा में रहने के कारण तुम्हारी बाहें शिथिल हो गई हैं, उसमें नया जोश भर दो। भर स्वप्निल आवेश में, स्वप्नों के द्वारा स्वाधीन होने का जोश भर दो, तब तब जाकर तुम अपने देश के लिए कुछ कर पाओगे। आतुर उर वसन मुक्त कर दो। तुम्हारे उर में, मतलब तुम्हारे मन में जो निराशा का वस्त्र मन के ऊपर पड़ा हुआ है उसे हटा दो। जो अवसाद का वस्त्र पड़ा है उसे त्याग दो। क्योंकि देखो कोई हमेशा दुखी ही रहेगा व्यक्ति तो अपने आगे कैसे बढ़ पाएगा। तो तुम्हारे हृदय में, तुम्हारे आतुर हृदय में, दुखी हृदय में जो वसन है उसे मुक्त कर दो, जो अवसाद घिरा हुआ है उसे हटा दो, तभी तुम कुछ कर पाओगे। सब सुप्ति सुखोन्माद हो, तुम्हारे सभी सुप्तावस्था में भी सुख का उन्माद हो। तुम्हारे स्वप्नों में हमेशा स्वाधीन होने का स्वप्न हो और सभी सुप्ति सुखोन्माद हो। छूट छूट अलस फैल जाने दो पीठ पर, कल्पना से कोमल ऋतु कुटिल प्रसार कामी केश गुच्छ। जैसे बालों को हम पीठ में खुला छोड़ देते हैं, केश गुच्छ को, हमारे बालों को खुला छोड़ देते हैं पीठ पर, उसी प्रकार कवि कहते हैं जैसे तुम बालों को खुला छोड़ने पर एक अच्छा फीलिंग होता है, उसी प्रकार तुम अपने कल्पना को भी खुला छोड़ दो। तुम उड़ने की कोशिश करो अब भाव धरातल पर, मतलब कि तुम ये सोचो कि तुम पराधीन हो अभी और स्वाधीन होने पर कितना अच्छा होगा तुम्हारा अपना भारत जब स्वाधीन होगा। तो जिस प्रकार ये जो केश गुच्छ है वो फैल जाते पीठ पर अलस होकर, छूट छूट अलस, तो कितना अच्छा फीलिंग होता है। उसी प्रकार तुम्हारी कल्पना में भी ये जाग जाना चाहिए कि तुम्हारी कल्पना की उड़ान इतनी विस्तृत हो जानी चाहिए कि तुम्हें हमेशा स्वाधीन भारत का ही स्वप्न आए और सभी सुप्ति सुखोन्माद में बदल जाए। तो मुक्त कर दो अपने उर को, उर के ऊपर, अपने हृदय के ऊपर जो अवसाद है, अवसाद रूपी वस्त्र है, उसे हटा दो और तुम्हारे केश गुच्छ को जैसे फैला देते हो तुम पीठ पर, तो कितना आनंद होता है। कल उस कल्पना करो उस आनंद का जब तुम स्वाधीन हो जाओगे। आतुर उर वसन मुक्त कर दो। तुम्हारे उर में, मतलब तुम्हारे मन में जो निराशा का वस्त्र मन के ऊपर पड़ा हुआ है उसे हटा दो। जो अवसाद का वस्त्र पड़ा है उसे त्याग दो। क्योंकि देखो कोई हमेशा दुखी ही रहेगा व्यक्ति तो अपने आगे कैसे बढ़ पाएगा। तो तुम्हारे हृदय में, तुम्हारे आतुर हृदय में, दुखी हृदय में जो वसन है उसे मुक्त कर दो, जो अवसाद घिरा हुआ है उसे हटा दो, तभी तुम कुछ कर पाओगे। सब सुप्ति सुखोन्माद हो, तुम्हारे सभी सुप्तावस्था में भी सुख का उन्माद हो, तुम्हारे स्वप्नों में हमेशा स्वाधीन होने का स्वप्न हो और सभी सुप्ति सुखोन्माद हो। छूट छूट अलस फैल जाने दो पीठ पर, कल्पना से कोमल ऋतु कुटिल प्रसार कामी केश गुच्छ। जैसे बालों को हम पीठ में खुला छोड़ देते हैं, केश गुच्छ को, हमारे बालों को खुला छोड़ देते हैं पीठ पर, उसी प्रकार कवि कहते हैं जैसे तुम बालों को खुला छोड़ने पर एक अच्छा फीलिंग होता है, उसी प्रकार तुम अपने कल्पना को भी खुला छोड़ दो। तुम उड़ने की कोशिश करो अब भाव धरातल पर, मतलब कि तुम ये सोचो कि तुम पराधीन हो अभी, और स्वाधीन होने पर कितना अच्छा होगा, तुम्हारा अपना भारत जब स्वाधीन होगा तो जिस प्रकार ये जो केश गुच्छ है वो फैल जाते पीठ पर, अलस होकर छूट छूट अलस, तो कितना अच्छा फीलिंग होता है। उसी प्रकार तुम्हारी कल्पना में भी ये जाग जाना चाहिए कि तुम्हारी कल्पना की उड़ान इतनी विस्तृत हो जानी चाहिए कि तुम्हें हमेशा स्वाधीन भारत का ही स्वप्न आए और सभी सुप्ति सुखोन्माद में बदल जाए। तो मुक्त कर दो अपने उर को, उर के ऊपर, अपने हृदय के ऊपर जो अवसाद है, अवसाद रूपी वस्त्र है, उसे हटा दो और तुम्हारे केश गुच्छ को जैसे फैला देते हो तुम पीठ पर, तो कितना आनंद होता है। कल उस कल्पना करो उस आनंद का जब तुम स्वाधीन हो जाओगे। तन मन थक जाए मृदु सुरभि सी समीर में, बुद्धि बुद्धि में हो लीन, मन में मन जी जी में, एक एक मन में, एक एक हृदय में, जी जी हृदय, एक एक मन और एक एक हृदय में यही भावना होनी चाहिए, एक अनुभव बहता रहे। उभय आत्माओं में कब से मैं रही पुकार, जागो फिर एक बार। कवि कहते हैं कि जब तन और मन थक जाए, जब हमारा शरीर और मन थक जाए, तो मृदु सुरभि सी समीर में, जैसे समीर में सुगंध फैलती है मृदु सुरभि, और बुद्धि बुद्धि में हो लीन, हर एक की बुद्धि में, हर एक के मन में, मन में मन, जी जी में एक अनुभव ही बहता रहे, हर एक आत्मा में एक ही अनुभव बहता रहे। वो क्या है कि जागो फिर एक बार, एक बार फिर जागो, तुम्हारी प्राचीन संस्कृति इतनी समृद्ध है, उसे याद करो। तुम पराधीन होने वाले नहीं, होने वाले, तुम पराधीनता में रहने लायक नहीं हो, तुम्हें स्वाधीन होना है। ये हर एक व्यक्ति के मन मन में, जी जी में, ये नहीं कि चार पांच व्यक्तियों के मन में ये बैठ जाए, पूरे भारतवासियों में एकजुट होकर हर एक की बुद्धि में यही बैठ जाना चाहिए, हर एक के मन में, हर एक के हृदय में यही अनुभव बहता रहना चाहिए कि जागो फिर एक बार।
अब कविता अपने अंतिम दौर की ओर आ गई है और पूरी कविता में कवि ने प्राकृतिक उपमानों का काफ़ी कल्पना मिश्रित उपयोग किया है। कभी पपीहा, कभी चकोर पक्षी, तो कभी अरुण, समीर, इन सब का प्रयोग करते हुए कवि कहते हैं, उगे अरुणाचल में रवि, पूर्व दिशा में रवि उग आया है, मतलब प्रकृति में परिवर्तन हो रहा है, दूसरा दिन आ गया है, रवि उदय हो चुका है। आई भारती रति कवि कंठ में, और कवि के कंठ में माँ सरस्वती के प्रति जो असीम अनुराग है वो उभर आया है। कवि को माँ सरस्वती का जो then है उसी के अनुसार कवि ये याद दिला रहे हैं कि क्षण क्षण में परिवर्तित होते रहे प्रकृति पट। देखो, प्रकृति क्षण क्षण में परिवर्तित होती है। प्रकृति से हमें बहुत कुछ सीखना है। एक ही जैसे नहीं रहती प्रकृति, बदलती रहती है। वैसे ही तुम्हें पराधीन नहीं रहना है। तुम अपने आत्माभिमान खोकर, अपना अस्तित्व खोकर तुम अंग्रेज़ों के गुलाम हो, ऐसा नहीं रहना है। तुम्हें प्रकृति के समान परिवर्तित होना है। देखो, प्रकृति में क्या-क्या परिवर्तन आ गया है। गया दिन आई रात, गई रात खुला दिन, ये सब प्रकृति में हो रहा है। ऐसे ही संसार के बीते दिन, पक्ष, मास, अब ये दिन रात का आना जाना, इसी प्रकार समय निकलता जा रहा है। बीत रहे हैं दिन, उसके बाद पक्ष, उसके बाद महीना, ये सब निकल रहा है। वर्ष कितने ही हज़ार, अब कितने हज़ार वर्ष चले जाएंगे और तुम अभी भी सुप्तावस्था में ही रहोगे तो कितनी दयनीय बात है। तुम्हें अपने निद्रा की अवस्था से उठकर जागृत होने का वक्त आ गया है। और ये माँ सरस्वती मेरे कंठ से, कवि के कंठ से ये कहलवा रही है कि प्रकृति से कुछ सीखो। उगे अरुणाचल में रवि, क्षण क्षण में परिवर्तित हो रही है प्रकृति। गया दिन आई रात, गई रात खुला दिन, ऐसे ही संसार के बीते दिन पक्ष मास, वर्ष कितने ही हजार, जागो फिर एक बार। तो कवि अत्यंत ग्लानि से भरपूर देशवासियों को जागृत होने का संदेश देते हैं, जागो फिर एक बार। जागरण गीत जागो फिर एक बार लिखने वाले निराला जी के व्यक्तिगत जीवन के बारे में कुछ बातें जानना ज़रूरी है, तो चले उस ओर जाते हैं।
सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, किसी ने उन्हें महाप्राण निराला कहा तो किसी ने मतवाला, किसी ने छायावादी युग का कबीर तो किसी ने मस्त मौला। सच तो यह है, वे एक साथ दार्शनिक भी थे, समाज सुधारक भी थे, विद्रोही भी थे, अक्खड़ थे और फक्कड़ भी, सबसे बढ़कर महामानव थे।
वास्तविक कवि कर्म क्या होता है? अपने समय की पग ध्वनि के साथ अपनी कविता के तार को जोड़ना, वही निराला जी ने किया। समय की धड़कन उनकी रचना धर्मिता में साफ प्रतिबिंबित होती है। हिंदी या किसी अन्य भारतीय भाषा में ऐसा अर्थ गांभीर्य लिए उपनाम महाप्राण शायद ही किसी अन्य लेखक को प्राप्त हुआ हो। निराला जी का जन्म बंगाल में 1896 में मेदिनीपुर ज़िले में बसंत पंचमी के दिन हुआ। सरस्वती पूजन का दिन था। माँ सूर्य उपासना करती थी और माँ ने पुत्र का नाम रखा सूरज कुमार। बाद में स्वयं निराला ने उसे बदलकर सूर्यकांत कर दिया। निराला उनका उपनाम है, जो मतवाला पत्रिका के साथ जुड़ने के बाद उन्होंने अपनाया। निराला जी की औपचारिक शिक्षा कम हुई, जो पढ़ा स्वयं पढ़ा। बंगाली, संस्कृत और अंग्रेजी तो सीखी ही, साथ ही हिंदी के प्रति उनका असीम लगाव था, जो उन्हें इलाहाबाद ले आई और हिंदी साहित्य को मिला एक अमूल्य रत्न। निराला ने जो लिखा उत्कृष्ट लिखा, चाहे कविता, कहानी, उपन्यास, निबंध, संस्मरण, आलोचना, ये सब उन्होंने उत्कृष्ट लिखा। कविता संग्रहों की ओर जाएं तो उनकी अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, अणिमा, बेला, अर्चना, आराधना सभी उत्कृष्ट हैं। लेकिन समीक्षकों का कहना है कि अगर निराला ने इनमें से यदि तीन ही रचनाएं लिखी होती तो भी वे महाकवि कहलाते। वो तीन उत्कृष्ट रचनाएं हैं सरोज स्मृति, राम की शक्ति पूजा और माँ सरस्वती की वंदना वरदे वीणावादिनी। सरोज स्मृति उन्होंने अपनी पुत्री सरोज के निधन पर लिखा, जो हिंदी का सर्वोत्कृष्ट शोक गीत माना जाता है। निराला ने जीवन में काफ़ी ट्रेजेडी को झेला। तीन साल की उम्र में उनकी माता का निधन हुआ और जब वे करीब बीस साल के थे पिता भी चल बसे। उनका विवाह सोलह साल की उम्र में हो गया था मनोहरा देवी के साथ, और मनोहरा देवी काफ़ी अच्छा भजन गाती थी हिंदी में, और मनोहरा देवी के भजनों से प्रभावित होकर निराला ने भी हिंदी में लिखना शुरू किया।
लेकिन उस समय बंगाल में हैज़े की महामारी ऐसे फैली कि उनकी प्रिय पत्नी मनोहरा देवी को मृत्यु ने अपनी गोद में ले लिया और उस महामारी में निराला की पीढ़ी के और निराला के पिता के पीढ़ी के जितने भी रिश्तेदार थे सभी की मृत्यु हो गई और निराला अकेले रह गए, एक बेटा और एक बेटी के साथ। और सरोज भी, जो उनकी बेटी, वो भी विवाह के दो साल बाद ही सरोज की भी मृत्यु हो गई, जिसने निराला को एकदम से तोड़ दिया। सरोज स्मृति में उन्होंने यूँ लिखा, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। कन्ये गत कर्मों का अर्पण, कर करता मैं तेरा तर्पण। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। कन्ये गत कर्मों का अर्पण, कर करता मैं तेरा तर्पण। राम की शक्ति पूजा में निराला ने कथानक प्राचीन काल के सर्वविख्यात राम कथा को ही लिया है। कविता पर वाल्मीकि रामायण और तुलसी के रामचरितमानस से ज़्यादा बांग्लाकृत कृतिवास रामायण का प्रभाव देखा जाता है। भगवान राम के आख्यानों में राम को चाहे विष्णु के अवतार के रूप में प्रतिष्ठित किया गया हो या उन्हें सामान्य मानव दर्शाया गया हो, दोनों ही स्थितियों में राम रावण युद्ध के दौरान उन्हें पराजय का डर कभी नहीं सताता। लेकिन निराला ने राम की शक्ति पूजा में राम को पराजय के भय से शंकित और आक्रांत दर्शाया है और भाषा सौष्ठव तो देखते ही बनता है। राम की शक्ति पूजा पढ़कर ये कोई नहीं कह सकता कि निराला जी की मातृभाषा हिंदी नहीं थी। उतना घन गंभीर भाषा उनकी जो कविता में देखने को मिलता है। ये देखिए राम की शक्ति पूजा का एक अंश। राम की शक्ति पूजा का भाषा सौष्ठव, उसके बारे में क्या कहना, ये देख लीजिए आप। रवि हुआ अस्त ज्योति के पत्र पर लिखा अमर, रह गया राम रावण का अपराजय समर। आज का तीक्ष्ण शर विधृत क्षिप्र कर वेग प्रखर, शतशैल संवर्णशील नील नभ गर्जित स्वर। प्रतिपल परिवर्तित व्यूह भेद कौशल समूह, राक्षस विरुद्ध प्रत्यूह क्रुद्ध कपि विषम हूह। विच्छुरित वही राजीव नयन हत लक्ष्य बाण, लोहित लोचन रावण मद मोचन महीयान। राघव।
लाघव रावण वारण गत युग्म प्रहर, उद्धृत लंकापति मर्दित कपि दल बल विस्तर, अनिमेष राम विश्वजित जय शरभंग भाव, विद्वांग वध को दंड मुष्टि खर रुधिर स्राव। ये ऐसे चलता है भाषा, कहीं कोई कनेक्टिंग वर्ड्स नहीं है, लेकिन भाषा इतना श्रेष्ठ है कि कहानी अपने आप खुलती जाती है कविता में। ऐसे था राम की शक्ति। उनका सरस्वती वंदना वरदे वीणावादिनी, ये गीत जहाँ एक और माँ सरस्वती की स्तुतिगान है, वहीं भारत माता को अज्ञानता, दासता और अंधकार से मुक्त करने का आह्वान भी है। सारे जग को जगमग कर देने की अभीप्सा इस गीत में है। आज स्थिति ऐसी है कि कोई भी साहित्यिक सांस्कृतिक अनुष्ठान निराला जी की सरस्वती वंदना के बिना अपूर्ण माना जाता है।
वरदे वरदे वीणा वादिनी वरदे। प्रिय स्वतंत्र रव अमृत मंत्र नव, प्रिय स्वतंत्र रव अमृत मंत्र नव, भारत में भर दे। वरदे वीणा वादिनी वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे। कलुष भेद तम हर प्रकाश भर, कलुष भेद तम हर प्रकाश भर, जगमग जग कर दे। वरदे।
तो हमने Jago Phir Ek Baar- निराला जी की कविता का आस्वादन किया। इसमें देखने लायक ये बात है कि ये छायावादी युग की कविता है। छायावाद युग मतलब दो विश्व युद्धों के बीच का एक काल है और इस युग के प्राय सभी कवियों ने देश के अतीत गौरव के प्रति अपनी अटूट श्रद्धा व्यक्त की है। साथ ही उनका यह दृढ़ विश्वास भी है कि शीघ्र ही देश पराधीनता और अत्याचार के दमन चक्र से मुक्त होगा और फिर से एक नई विराट और भव्य सामाजिक व्यवस्था का उदय होगा। ये कामना निराला जी भी रखते थे। यहाँ विचारणीय बात यह है कि जब भी कविता किसी सामाजिक मांग को, चाहे वह स्वराज की मांग ही क्यों ना हो, उस, उस मांग को लेकर चलती है तो उसके कवित्व की प्राय हानि होती है। कवियों की चेतना कविता या कवि कर्म में केंद्रित न होकर राष्ट्रीय आकांक्षा में केंद्रित है। तो यहाँ पे यही देखा जाता है। कवित्व की दृष्टि से Jago Phir Ek Baar- मुझे निराला जी की अन्य कविताओं के समकक्ष उतना नहीं अच्छा लगा। मतलब, आ, इसके पीछे एक राष्ट्रीय जागरण की भावना थी। तो अक्सर ऐसा होता है जब कवि कर्म इस पर केंद्रित होता है राष्ट्रीय आकांक्षा में, तो कहीं ना कहीं उसकी जो काव्यात्मकता शायद कुछ घट जाती है। लेकिन ये कविता की प्रासंगिकता इस बात में है कि सुप्तावस्था से जगाने की एक कविता है, हमारे कर्तव्य बोध की ओर हमें प्रेरणा करती है ये कविता। आशा करती हूँ आपको इसे समझाने में मैं सफल हुई। तो अगली बार फिर मिलेंगे एक अलग विषय को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। हिंदी और मैथिली के अप्रतिम लेखक, अपनी फ़कीरी और बेबाकी से अपनी अनोखी पहचान बनाने वाले फक्कड़, अलमस्त, जिनकी व्यंग्य का तीखापन हमें कबीर की याद दिलाती है और तभी उन्हें हमारी शताब्दी का कबीर कहा जाता था, ऐसे थे बाबा नागार्जुन, जो मैथिली में यात्री के नाम से लिखते थे और हिंदी में नागार्जुन, जो मार्क्सवाद से गहरे प्रभावित तो रहे, लेकिन मार्क्सवाद के तमाम रूप और रंग देखकर काफ़ी खिन्न हुए, जो किसी भी विचारधारा में पूर्ण तरह से टिकते नहीं थे। तभी उनकी आलोचना होती थी कुछ ऐसे, बाबा की कोई विचारधारा ही नहीं है, बाबा कहीं टिकते ही नहीं। सच तो यह है कि जो किसी विचारधारा में पूर्ण रूप से टिक जाता है वो वास्तव में समझौता ही करता है। अपने ऊपर उठाए गए आलोचना का जवाब बाबा कुछ यूँ देते थे, जो जनता के हित में है वही मेरा बयान है। मैं किसी विचारधारा का समर्थन करने के लिए पैदा नहीं हुआ हूँ। मैं गरीब, मजबूर किसान की बात करने के लिए ही हूँ।
बाबा नागार्जुन का असली नाम वैद्यनाथ मिश्र था, लेकिन वे अपनी मातृभाषा मैथिली में यात्री नाम से लिखा करते थे। और श्रीलंका में वैद्यनाथ मिश्र जी बौद्ध धर्म में दीक्षित हुए और उन्हें नया नाम मिला नागार्जुन। वहीं उनकी रचनाओं से प्रभावित पाठकों ने उन्हें बाबा कहना शुरू कर दिया और आखिरकार वे बाबा नागार्जुन के नाम से जाने जाने लगे। नागार्जुन जी के मन मस्तिष्क में अपने राष्ट्र के प्रति अति आदर का भाव है। राष्ट्र में फैली भ्रष्टाचार, राजनीतिक दाव पेंच एवं छल प्रपंच के खिलाफ आक्रोश ही आक्रोश दिखाई देता है। वे जानते थे कि सफ़ेद पोश ज़मींदार, साहूकार तथा व्यापारी सभी अंदर से जनता के शोषक हैं, पर उनका बाह्य पोशाक लोकतंत्रात्मक व्यक्तित्व का परिचायक है। वे अपने बाह्य आवरण से भोली भाली जनता को चालाकी से ठगते हैं। यही कारण है कि नागार्जुन ने अपनी कविताओं के द्वारा इन सभी का पर्दाफाश किया। ऊपर तस्वीर में दाढ़ी वाले जो शख्स हैं वो एक नज़र में किसी को बहुत ही साधारण किस्म के अध पगले से इंसान लग सकते हैं, लेकिन इन साहब की बात ही निराली है। ये बाबा नागार्जुन ये अपने समय की आवाज़ को बेखौफ होकर बिना लाग लपेट के कहने का साहस रखने वाले जन कवि थे। साम्यवादी विचारधारा के पोषक रहे, इसलिए उनकी कविताओं में सामाजिक जीवन का यथार्थ चित्रण हुआ है। बीते तेरह साल नामक अपनी कविता में उन्होंने आज़ादी के तेरह साल के बाद की स्थिति का बयान किया है। वे देखते हैं कि आज़ादी के तेरह साल बाद भी श्रमिकों एवं किसानों पर अत्याचार कम नहीं हुआ, बल्कि ज़मींदारों की शक्ति में इजाफा हुआ है। जनता को कागज़ी खुशी के अलावा कुछ नहीं मिला। उन्होंने उसे यूँ व्यक्त किया। अंदर संकट बाहर संकट, संकट चारों ओर, जीभ कटी है भारत माता मचा न पाती शोर। देखो धसी धसी ये आंखें, पिचके पिचके गाल, कौन कहेगा आज़ादी के बीते तेरह साल। अकाल और उसके बाद शीर्षक कविता में भूख और दारिद्र्य से अभिशप्त जनजीवन का मर्मस्पर्शी वर्णन बाबा जी ने यूँ किया।
कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास। कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास। कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त। कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआँ उठा आँगन के ऊपर कई दिनों के बाद। चमक उठी घर भर की आँखें कई दिनों के बाद, कौवे ने खुजलाई पाँखें कई दिनों के बाद। अच्छा, ये सारी कविताएँ समाज की उस समय की अवस्था का सीधा सच्चा बयान है, भारत की जो उस समय की अवस्था थी। लेकिन पॉलिटिकली ओरिएंटेड जो कविताएँ नागार्जुन जी ने लिखी, वो तो मानो ऐसे था जैसे वे अपनी कलम से आग उगल रहे थे। एकदम फायर ब्रांड थे नागार्जुन। आप उनकी कुछ कविताएँ सुनेंगे तो आपको पता चलेगा क्या थे नागार्जुन। 1961 में जब ब्रिटेन की क्वीन एलिजाबेथ भारत दर्शन के लिए आई, तो उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने उनके स्वागत के लिए पूरा तामझाम से इंतज़ाम किया। जिस ब्रिटेन ने भारत को करीब 200 साल तक उपनिवेश बनाए रखा और सोने की चिड़िया कहलाए जाने वाली भारत को कंगाल करके चले गए, उन्हीं के स्वागत के लिए किए गए तामझाम देखकर नागार्जुन काफ़ी खिन्न हुए। नेहरू के नेतृत्व में पूरा शासन तंत्र क्वीन एलिजाबेथ के स्वागत में लगी थी। ब्रिटेन की रानी क्वीन एलिजाबेथ के स्वागत में खड़े भारतीय शासक वर्ग की, राजनीतिज्ञों की जो समझौतावादी नीति है, उसे देखकर उस पर आक्रमण करते हुए, व्यंग्य करते हुए बाबा जी ने यूँ लिखा, आओ रानी हम ढोएँगे पाल की, यही हुई है राय जवाहरलाल की। रफू करेंगे फटे पुराने जाल की, यही हुई है राय जवाहरलाल की। आओ रानी हम ढोएँगे पाल की। आओ शाही बैंड बजाएँ, आओ बंदनवार सजाएँ, खुशियों में डूबे उतराएँ, आओ तुमको सैर कराएँ, उटकमंड की शिमला नैनीताल की, आओ रानी हम ढोएँगे पाल की। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू पर बाबा जी ने और भी कई कविताएँ लिखी। पंडित जी जाने वाले हैं रानी के दरबार में, नेहरू तुम रह जाते दस साल और आदि। उसके बाद उनकी बेटी इंदिरा गांधी का जब शासन चला, तब उन पर भी अपनी कविता की तीखे व्यंग से बाबा जी ने आक्रमण किया।
इंदिरा गांधी के बारे में कहा जाता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, उनकी पर्सनैलिटी ऐसी थी कि उनके कैबिनेट के और मंत्रीगण उन्हें मैडम नहीं सर बुलाते थे, ऐसे सुन रखा है मैंने। ऐसे इंदिरा जी के बारे में नागार्जुन ने लिखा। 1975 में जब संपूर्ण राष्ट्र समस्याओं के जाल में फंसकर परिवर्तन चाह रहा था और भुखमरी रूपी पिशाचिनी संपूर्ण राष्ट्र को निगल रही थी, शनै शनै पूरे देश में शासन भंग करने की आवाज़ प्रतिध्वनित होने लगी। लेकिन हुआ यह कि तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने आपातकाल की घोषणा की। आपातकाल मतलब इमरजेंसी घोषित किया गया। आपातकाल के समय इंदिरा गांधी ने निर्ममता से जन भावनाओं को कुचला, मानवाधिकारों का हनन किया, मनमाने ढंग से शासन का रथ हाँका, जनता पर अपनी नीतियों और विचारों को ज़बरदस्ती लादने का प्रयास किया। उनके मनमानेपन और वर्चस्ववादी स्वभाव पर टिप्पणी करते हुए नागार्जुन ने इस प्रकार की कविताएँ लिखीं जो उस समय की किसी कवि ने शायद कोशिश भी न की।
खूब तनी हो, खूब अड़ी हो, खूब लड़ी हो, प्रजातंत्र को कौन पूछता तुम ही बड़ी हो। डर के मारे न्यायपालिका कांप गई है, वो बेचारी अगली गतिविधि भांप गई है। देश बड़ा है, लोकतंत्र है, सिक्का खोटा, तुम ही बड़ी हो, संविधान है तुमसे छोटा। ये उनकी कविता मोर न होगा उल्लू होंगे, उसमें उन्होंने यूँ लिखा। किसी से डरते नहीं थे। 1980 में दोबारा जब शासनारूढ़ होने पर इंदिरा गांधी के स्वरूप में जो नया तत्व जुड़ गया, उसे कवियों में अकेले नागार्जुन ने लक्ष्य किया और यूँ लिखा। पगली ने तो शुरू कर दिया फिर से अपना खेल पुराना, धारण कर रखा है उसने अब की तो भक्तिन का जामा।
इंदिरा गांधी को लक्ष्य करते हुए उन्होंने एक और कविता लिखी, इंदू जी क्या हुआ आपको, क्या हुआ आपको, क्या हुआ आपको, सत्ता की मस्ती में भूल गई बाप को, इंदू जी इंदू जी क्या हुआ आपको, बेटे को तार दिया बोर दिया बाप को, क्या हुआ आपको, क्या हुआ आपको। आपकी चाल ढाल देख देख लोग हैं दंग, हुकूमती नशे का वाह वाह कैसा चढ़ा रंग, सच सच बताओ भी क्या हुआ आपको, यूँ भला भूल गई बाप को। शिवसेना के नेता बाल ठाकरे पर उनकी कविता और मायावती पर उनकी जो कविता, ये सब ये बताती है कि वो कितने निडर थे, शासन से डरते नहीं थे।
राजनीतिज्ञों से तनिक भी डरते नहीं थे, प्रजातंत्र के पक्ष में थे। शिवसेना की बाल ठाकरे पर उन्होंने बर्बरता की ढाल ठाकरे नामक कविता लिखी। बाल ठाकरे बाल ठाकरे, कैसे फासिस्टी प्रभुओं की गला रहा है दाल ठाकरे। अबे संभल जा, वो पहुँचा बाल ठाकरे। सबने हाँ की, कौन ना करे, छिप जा मत तू उधर ताक रे। शिवसेना की वर्दी डांटे, जमा रहा लय ताल ठाकरे। सभी डर गए, बजा रहा है गाल ठाकरे। मायावती मायावती, दलितेंद्र की छायावती छायावती। जय जय हे दलितेंद्र, प्रभु आपकी चाल ढाल से दहशत में है केंद्र। जय जय हे दलितेंद्र, आपसे दहशत खाए केंद्र। अगल बगल हैं पंडित सुखराम, जिनके मुख में राम। यूँ लिखा उन्होंने मायावती के बारे में। इस प्रकार जब जब लोकतंत्र में अलोकतांत्रिक कार्यों की भीड़ लगी, तब तब बाबा नागार्जुन ने देखा कि हिंसा अपनी रक्तिम जीभ निकालकर चारों ओर अपराधों का रक्त पीने लगी। न्याय की मांग करने वाले विद्यार्थियों को गोलियों से भूना जा रहा है। तब उन्होंने यूँ दर्ज किया, जनता का नहीं यह राज, जी हाँ पुलिस का है राज, जी हाँ लाठियों का राज, जी हाँ गोलियों का राज। यह लोकतंत्र नहीं पुलिस तंत्र है। जनता की तकलीफ़ों से मर्माहत नागार्जुन भारत में प्रजातंत्र और लोकतंत्र की असफलताओं पर बार-बार अनेक प्रकार से टिप्पणी करते रहे। उन्होंने अपनी प्रतिबद्धता प्रकट करते हुए प्रजातंत्र की दुर्दशा पर यूँ लिखा, जनता मुझसे पूछ रही है क्या बतलाऊं, जन कवि हूँ मैं साफ कहूँगा क्यों हकलाऊं। नेहरू को तो मरे सौ साल हो गए, गृह मंत्री के सीने पर बैठा अकाल है, भारत भूमि में प्रजातंत्र का बुरा हाल है। अपनी कविता हम भी साझीदार थे में वे समाज एवं राजनीति में चल रहे अराजकता के लिए बुद्धिजीवी वर्गों को भी गुनहगार ठहराते हैं। वो कहते हैं कि अगर लोकतंत्र अपनी पटरी से उतर गया है, अगर लोकतंत्र अपने सही रास्ते पर नहीं चल रहा है, तो बुद्धिजीवियों की जो बिरादरी है वो भी, जो अवसरवादी ठहरे, वो भी उतनी ही जिम्मेदार हैं। वो ये कबूल करते हैं कि लेखक वर्ग और बुद्धिजीवी वर्ग दोनों इसके लिए जिम्मेदार हैं कि लोकतंत्र को बनाए रखने में बुद्धिजीवियों ने कुछ नहीं किया, आवाज़ नहीं उठाई। लोकतंत्र अथवा डेमोक्रेसी में of the people, for the people, by the people जो कहा जाता है, उसमें पीपल ही हट गया है, जनता ही नहीं दिख रही है।
तो ये इस कविता में हम भी साझेदार थे, बाबा नागार्जुन यही कहने की कोशिश करते हैं कि बुद्धिजीवी वर्ग ऐसा इतना अवसरवादी है कि चाहे कोई अंगूठा दिखाए या फूल माला पहनाए, उसके लिए तो सभी एक समान है, दोनों में ही वो खुश है, क्योंकि एक के खिलाफ कह देंगे तो दूसरा रूठ जाएगा और न जाने इस दूसरे से कब क्या ज़रूरत आ पड़े। इसलिए बुद्धिजीवी वर्ग स्थितप्रज्ञ रहते हैं, केवल सुविधाएं बटोरने में लगे रहते हैं और इसलिए प्रजातंत्र का रथ पटरी से खिसक गया है और इसके लिए हम भी साझेदार थे निस्संदेह। यही इस कविता में नागार्जुन जी कहने की कोशिश करते हैं कि लगता है प्रजातंत्र का रथ उतर गया है पटरी से। तभी तो वह कहते हैं, लगता है प्रजातंत्र का रथ उतर गया है पटरी से, लगता है सारी की सारी पार्टियों के नेता रुचिपूर्वक खेल रहे हैं दलीय स्वार्थों के शतरंज। अंधे धृतराष्ट्र की मोह माया भली भांति प्रवेश कर गई है दलपतियों के अंतःकरण में। लगता है बुद्धिजीवियों की हमारी अपनी बिरादरी भी शत प्रतिशत लिप्त है सुविधाएं बटोरते जाने की द्युत क्रीड़ा में। देखिए, बुद्धिजीवियों की हमारी अपनी बिरादरी भी बटोरने में लगी हुई है, शत प्रतिशत लिप्त है, हंड्रेड परसेंट बुद्धिजीवी कोई आवाज़ ही नहीं उठाता। देखिए, समाज में जब कुछ अराजकता होती है तो जनता ये जनता के मन में ये होता है कि चलो कोई लेखक या कोई बुद्धिजीवी वर्ग इसके बारे में कुछ कहे, लेकिन आजकल तो कभी होता ही नहीं ऐसे, सभी को अपनी अपनी मतलब की लगी रहती है। कोई सोच भी सकता है नागार्जुन जैसे जितने खुलकर राजनीतिज्ञों के पर व्यंग्य कटाक्ष करते थे, आज कोई कर पाएगा? आज अगर कुछ कोई आवाज़ उठा भी रहा है तो केवल मीडिया, सोशल मीडिया में यही जो न्यूज़ वाले करते हैं, मीडिया वाले करते हैं, लेकिन लेखक वर्ग कहाँ छिप गया? बुद्धिजीवी वर्ग क्यों नहीं बोल रहा है? सभी को जान का भी डर लगा रहता है। बाबा ऐसे थे जिन्हें जान का भी डर नहीं था, न किसी बात की ख्वाहिश थी, न सुविधा बटोरने की सोच थी। वे तो अधपगले से जो मुंह में आए कह देते थे। तभी वो कह रहे हैं कि राजघाट वाली उस बेहयाई में हम भी साझेदार थे, हम भी साझेदार थे। अगर राजघाट वाली जो इंसिडेंट हुई थी गांधी जी के मौत में, हम भी साझेदार थे। उतर गया है प्रजातंत्र का रथ पटरी से, प्रजातंत्र का रथ पटरी से उतर गया है, तो इसमें केवल ये जो स्वार्थी राजनीतिज्ञों का ही हाथ नहीं है, उतना ही जिम्मेदार हम भी हैं जो बुद्धिजीवी वर्ग हैं। तो जाते हैं कविता की ओर।
नागार्जुन जी की जो ये कविता है हम भी साझेदार थे, इसे समझने के लिए ज़रूरी था कि उनकी जो प्रजातंत्र के प्रति उनकी जो आस्था थी और जो पॉलिटिशियंस के खिलाफ उन्होंने जो आवाज़ उठाई, जब जब प्रजातंत्र पर आतंक फैला, जब जब प्रजातंत्र संकट में हुआ, नागार्जुन जी ने कैसे उसके खिलाफ आवाज़ उठाई, ये जानना ज़रूरी था। इसलिए मैंने कुछ कविताएँ, अ, इस कविता की ओर आने से पहले आपको सुनाया। आपको लगा होगा कि बेमतलब की कई कविताएँ मैंने ले ली, लेकिन कवि को पहचानने के लिए वो ज़रूरी था, इसलिए उन कविताओं को भी हमने इंक्लूड किया। नागार्जुन जी को प्रजातंत्र पर काफ़ी आस्था थी। प्रजातंत्र का रथ पटरी से उतर गया है, वो इस कविता में कह रहे हैं, क्योंकि प्रजातंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था का नाम है जिसमें वास्तविक शक्ति जनता के हाथ में निहित होती है। देखिए, सिर्फ चुनाव का होना यह नहीं बता सकता कि किसी देश में प्रजातंत्र है। चुनावों के रहते भी कई बार प्रजातंत्र से संबंध कई चुनौतियाँ उभर कर आती हैं। प्रजातंत्र वास्तव में वह शासन प्रणाली है जिसमें प्रमुख सत्ता लोक या जनता अथवा उसके चुने हुए प्रतिनिधियों के हाथ में होती है और जिसकी नीति निर्धारित करने का सब लोगों को समान रूप से अधिकार होता है। तो यहाँ इस कविता में देखिए, कवि कहते हैं, लगता है प्रजातंत्र का रथ उतर गया है पटरी से। जब रथ पटरी पर चल रही होती है, जैसे ट्रेन चलती है ना पटरी पर, ट्रेन अगर रेलवे लाइन पर चल रही हो तो एकदम सही ढंग से चलती है, लेकिन जैसे ही ट्रेन पटरी से उतर कर चलती है, रथ पट-, पटरी से उतर कर चलती है तो गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ कवि यही शंका जाहिर करते हैं, लगता है प्रजातंत्र का रथ उतर गया है पटरी से। फिर वे आगे कहते हैं, लगता है सारी की सारी पार्टियों के नेता रुचिपूर्वक खेल रहे हैं दलीय स्वार्थों के शतरंज। शतरंज एक ऐसा खेल है जहाँ दाव लगाया जाता है और देखिए कवि कहते हैं जो भी नेता है पार्टियों के, सारी की सारी पार्टियों के नेता जो शासन कर रही है और जो विपक्ष में है, सभी पार्टियों के नेता लगता है रुचिपूर्वक खेल रहे हैं दलीय स्वार्थों के शतरंज। ग्रुप बना लिया है, गुट बन गया है और अपने अपने स्वार्थ के लिए शतरंज खेला जा रहा है।
और वो भी रुचिपूर्वक खेल रहे हैं, काफ़ी आनंद लेकर इच्छापूर्वक खेल रहे हैं, काफ़ी इंटरेस्टेड हैं इस प्रकार के दल बनाने में। एक दल के अंदर भीतर और दल बन जाता है, एक ग्रुपिज्म हो जाता है पार्टियों के बीच, और अपने स्वार्थों के लिए आराम से रुचिपूर्वक ये सभी पार्टियों के नेता शतरंज खेल रहे हैं, ऐसे हमें लगता है। देखिए, लगता है सारी की सारी पार्टियों के नेता रुचिपूर्वक खेल रहे हैं दलीय स्वार्थों के शतरंज। और आगे वे महाभारत, जो कि भारत का सबसे बड़ा महाकाव्य है, उसका उदाहरण लेके वे कहते हैं कि अंधे धृतराष्ट्र की मोह माया भली भांति प्रवेश कर गई है दलपतियों के अंतःकरण में। ये जो दलपति हैं, जो दलों के जो जो ग्रुप बना लिया है पार्टियों ने, उनके जो नेता हैं उनके अंतःकरण में, मतलब उनके अंदर कौन प्रवेश कर गई है? अंधे धृतराष्ट्र की मोह माया। धृतराष्ट्र जैसे हम सबको पता है, अंधे धृतराष्ट्र की मोह माया ने पूरे कौरव वंश का नाश कर डाला। और उस मोह माया में आज कौन फंस गया है? जो दलपति हैं, उनके अंदर ये भली भांति प्रवेश कर गई है। दलपतियों के अंतःकरण में भली भांति प्रवेश कर गई है। क्या प्रवेश कर गई है? मोह माया। और उदाहरण भी महाभारत से लेते हैं, धृतराष्ट्र की मोह माया प्रवेश कर गई है, जिसने एक पूरे कुरु वंश का नाश कर डाला, जिसमें द्रोणाचार्य और भीष्माचार्य जैसे बड़े-बड़े आचार्यों का नाश हुआ। तो ऐसे में अंतःकरण में प्रवेश कर गई है भारत के जो दलपति हैं, जो नेता हैं, पार्टियों के नेता हैं, उनके अंदर प्रवेश कर गई है अंधे धृतराष्ट्र की सी मोह माया। लगता है बुद्धिजीवियों की हमारी अपनी बिरादरी भी शत प्रतिशत लिप्त है सुविधाएँ बटोरते जाने की द्यूत क्रीड़ा में। हमारी बुद्धिजीवियों की जो अपनी बिरादरी है, जो समझा जाता है लेखकों की बिरादरी है, जो कहते हैं अपने आप को बुद्धिजीवी, तो कवि यहाँ कहते हैं देखो राजनीतिक नेता अपने इसमें लगे हुए हैं, शतरंज, स्वार्थ के शतरंज खेल रहे हैं और उनके अंदर तो धृतराष्ट्र की मोह माया घुस गई है और इसी कारण प्रजातंत्र का रथ पटरी से उतर गया है। सारी पार्टियों के नेता रुचिपूर्वक इस खेल में मौजूद हैं। अब बुद्धिजीवियों की ओर आते हैं। लगता है बुद्धिजीवियों की हमारी अपनी बिरादरी भी शत प्रतिशत लिप्त है, हंड्रेड परसेंट इसमें निमग्न है। लिप्त होना मतलब एकदम से निमग्न होना। सुविधाएँ बटोरते जाने की द्यूत क्रीड़ा में सुविधाएँ बट-, बटोर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे। कौन? ये बुद्धिजीवी। बुद्धिजीवी भी द्यूत क्रीड़ा में लगे हुए हैं।
ये द्यूत क्रीड़ा की बात आती है तो उस, उसे क्या होता है द्यूत क्रीड़ा? जो दांव लगाकर खेला जाने वाला, जिसमें हार जीत का खेल होता है, गैम्बलिंग कहते हैं। ये जो है द्यूत क्रीड़ा, भारत में जुए का खेल अक्ष क्रीड़ा या अक्षद्यूत के नाम से विख्यात है। वेदों के समय से लेकर आज तक यह एक अत्यंत लोकप्रिय खेल रहा है भारत में। वह खेल जिसमें दांव बदा जाए और हारने वाला जीतने वालों को कुछ दे, ये होता है द्यूत क्रीड़ा। तो इस क्रीड़ा में देने लेने की प्रक्रिया, मतलब जो हार जाता है कुछ देता है, तो यहाँ सुविधाएँ बटोरने की द्यूत क्रीड़ा है। आप कुछ सुविधाएँ जो बुद्धिजीवी वर्ग हैं चुप रहकर कर रहे हैं इन पार्टियों के नेताओं के लिए, तो बदले में आप कुछ हार रहे हैं तो बदले में आपको काफ़ी कुछ मिलता भी है। तो ये ऐसे है, ये कुछ हारने जीतने का एक खेल है जहाँ कोई हारता है और कुछ देना पड़ता है। एक तरफ राजनीतिक नेता कभी हारते हैं तो इन बुद्धिजीवियों को कुछ मिलता है, तो ऐसे बुद्धिजीवी हारते हैं तो कुछ देते हैं, तो ये एक लेना देने की प्रक्रिया चलता है। और इसमें आश्चर्य की बात यह है कि बुद्धिजीवियों की बिरादरी भी इसमें एकदम शत प्रतिशत लिप्त है। तभी ये राजनीतिक नेताओं की जो बातें बुद्धिजीवी खुलकर नहीं कह रहे, चुप हैं, चुप हैं और चुप्पी साधे हुए हैं, इससे उनको फ़ायदा भी है। तो ये है एक बात कवि इसमें उठाते हैं। कवि ने जितने भी प्रजातंत्र पर आधारित कविताएँ लिखी, ये जो कविता है इसमें अपनी बिरादरी के लोगों पर भी वो उंगली उठाते हैं, अपनी बुद्धिजीवी वर्ग, सो कॉल्ड बुद्धिजीवी वर्ग जो अपने आप को बुद्धिजीवी मानते हैं, उनका देखिए बुद्धिजीवियों का समाज के प्रति एक दायित्व रहता है, लेकिन वो नहीं निभा रहे हैं, वो कुछ और ही निभा रहे हैं। जी हाँ, अंगूठा दिखला रहे हैं हमारे पुत्र पौत्र स्वजन परिजन, ये सब देखिए हमारे जो पुत्र हैं और हमारे जो पौत्र हैं, जो बेटे और जो ग्रैंडसन, सभी स्वजन जो भी परिजन हैं, सुरक्षित हैं हमारी आशीष उन्हीं के निमित्त। हम तो सभी हमेशा उन्हें आशीष देते रहते हैं, आशीर्वाद देते रहते हैं, वे हमारे छत्र छाया में एकदम सुरक्षित हैं। जो भी हमारे बेटे हैं, हमारे बेटों के बेटे हैं, सभी जो स्वजन परिजन सभी हम, हम तो उन्हें आशीष देते रहते हैं, उन्हीं के निमित्त हमारा आशीष सुरक्षित है। जी हाँ, अपन तो स्थित प्रज्ञ ठहरे, हम तो भाई स्थित प्रज्ञ ठहरे, कोई अंगूठा दिखलाए अथवा अर्पित करे फूल माला, हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई अंगूठा दिखा के हमें नीचा कर दिखा रहा है तो भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर कोई फूल की माला पहना रहा है, हमारा आदर कर रहा है, तो भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये स्थितप्रज्ञ की बात से भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन को दिए गए गीतोपदेश की याद आती है।
भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, तुम आत्मिक योग बल के द्वारा अपनी अंतरात्मा में झांक कर परमात्मा को देखने का प्रयास करो, कर्म योग का आचरण करो और स्थितप्रज्ञ बन जाओ। तो अर्जुन ये स्थितप्रज्ञ नहीं समझ पाए। अर्जुन पूछते हैं, हे मधुसूदन, ये स्थितप्रज्ञ क्या होता है? तो कृष्ण भगवान ने उत्तर कुछ यूँ दिया, दुख भोगते हुए भी जिसके मन में उद्वेग नहीं होता और न ही जो सुख की लालसा रखता है तथा जिसके हृदय में क्रोध, मोह, भय आदि विकारों के लिए कोई स्थान नहीं होता, वो मनुष्य स्थितप्रज्ञ है। तो यहाँ बुद्धिजीवी वर्ग भी स्थितप्रज्ञ है, मतलब उसके हृदय में क्रोध, मोह, भय कुछ भी नहीं है, कोई विकारों से परे है, इन सभी विकारों से परे है बुद्धिजीवी वर्ग। तभी समाज में प्रजातंत्र रथ से हट गया है, पटरी से, प्रजातंत्र का रथ पटरी से हट गया है। लेकिन देखिए, बुद्धिजीवी वर्ग में कोई क्रोध, कोई भय कुछ भी नहीं है, वो स्थित प्रज्ञ हैं, मतलब इन सब विकारों से वो परे हैं। वे दुख भोग रहे हैं, प्रजातंत्र पर जो आतंक लगा छाया हुआ है उसका दुख वे भोग रहे हैं बुद्धिजीवी वर्ग भी, लेकिन उनके मन में कोई उद्वेग नहीं होता। तो ये है स्थितप्रज्ञ। तो यहाँ कवि कहते हैं, ये जो द्यूत क्रीड़ा में लगे हुए हैं, सुविधाएं बटोरने में शत प्रतिशत लिप्त हैं ये बुद्धिजीवी, जिन्हें उनके अगला जनरेशन, जिनमें उनके पुत्र और पौत्र हैं, वो अंगूठा दिखलाते हैं तो भी एकदम से स्थितप्रज्ञ हैं, वो माला पहनाते हैं तो भी स्थितप्रज्ञ हैं, और हमेशा उनका आशीर्वचन अपने स्वजन परिजन के लिए सुरक्षित है। बस यही वो कर रहे हैं, निभा रहे हैं। स्वजन परिजन के प्रति हमेशा आशीष देते रहे, मतलब कि टोक नहीं रहे हैं। जब आप अपने बेटे, अपने पौत्र जब कोई गलती करते हैं तो एक बुजुर्ग होने के नाते आपका क्या कर्तव्य बनता है कि उन्हें टोकना। वो आपको अंगूठा दिखा रहे हैं, लेकिन वो आप उसे आशीर्वचन देते रह रहे हैं। तो और वो पुत्र और पौत्र जो अगले जनरेशन, अगली पीढ़ी की जो लोग हैं, वो समझेंगे कि चलो यही ठीक मैं कर रहा हूँ, कोई मुझे टोकने वाला नहीं है, हमारे जो बुजुर्ग हैं हमें आशीर्वचन ही तो दे रहे हैं, तो अंगूठा दिखाना ही सबसे अच्छा काम है। यही चल रहा है यहाँ। तो फिर कवि आगे कहते हैं, ये जो अच्छा ही तो लगता है जब अंगूठा दिखा रहे हैं या फिर फूल माला पहना रहे हैं, हम स्थित प्रज्ञ होकर ठहरे जाते हैं और ये दोनों ही हमें अच्छा लगता है, हम दोनों का आस्वादन करते हैं। तो कितना हम बिक गए हैं, हमारी बिरादरी के लोग कितने बिक गए हैं, दोनों का आस्वादन कर रहे हैं। इतना सब कहकर कवि कहते हैं, लगता है हम भी साझेदार थे राजघाट वाली उस बेहयाई में।
राजघाट वाली उस बेहयाई में, उस शर्मनाक घटना में जहां हमारे बापूजी को गोली मार दी गई थी, उसमें हम भी कुछ हद तक साझेदार थे। ये नहीं कि गोडसे ने मारा गोली, उसके पीछे जो भाव था, हम, हमारी बिरादरी के लोग भी उसमें शामिल थे। हमारी बिरादरी के लोग जो कवि वर्ग हैं, जो बुद्धिजीवी वर्ग हैं, जो तथाकथित बुद्धिजीवी वर्ग हैं, उन्होंने शायद जनता को ये समझाने की कोशिश नहीं की कि बापूजी क्या थे। तो उस घटना में हम भी साझेदार थे। हमारा भी ये नहीं कि हमने अपना उस रक्त से हाथ धो लिया कि भाई हमने तो नहीं किया बापूजी की हत्या। उस शर्मनाक घटना में हम भी शामिल थे, क्योंकि ऐसे बापूजी की घटनाएं, बेहयाई घटनाएं रोज़ तो घट रही है इस प्रजातंत्र में, और हम चुप बैठे हैं। तो ऐसे में कवि कहते हैं, लगता है हम भी साझेदार थे, हमारा भी दायित्व तो बनता है, हम भी गुनहगार थे। अभी तो उतर गया प्रजातंत्र का रथ पटरी से। देखो अभी उतर गया है प्रजातंत्र का रथ, अब इस रथ को कौन वा, वापस पटरी में लाएगा, ये शंका कवि के मन में कविता के अंत तक रहती है। उतर गया प्रजातंत्र का रथ पटरी से। एक बार जब नेताओं को सुविधाएं बटोरने की जो होड़ लग जाती है, एक बार जब बुद्धिजीवी वर्ग एक समाज में चुप हो जाता है, और एक बार जब हम अपने पुत्र पौत्र और स्वजन परिजन को सुरक्षित रखने में ही हमारा कर्म समझने लगते हैं, और हम स्थितप्रज्ञ होकर जहाँ के बुद्धिजीवी वर्ग और लेखक वर्ग चुप हो जाते हैं, तो उसमें प्रजातंत्र का रथ का पटरी पर चलना, ऐसा आशा करना ही व्यर्थ मानो लगता है कवि को। तभी कवि कहते हैं, अभी तो उतर गया प्रजातंत्र का रथ पटरी से। तो कविता को एक बार फिर देखते हैं। लगता है प्रजातंत्र का रथ उतर गया पटरी से। लगता है सारी की सारी पार्टियों के नेता रुचिपूर्वक खेल रहे हैं दलीय स्वार्थों के शतरंज। अंधे धृतराष्ट्र की मोह माया भली भांति प्रवेश कर गई है दलपतियों के अंतःकरण में। लगता है बुद्धिजीवियों की हमारी अपनी बिरादरी भी शत प्रतिशत लिप्त है सुविधाएं बटोरते जाने की द्युत क्रीड़ा में। जी हाँ, अंगूठा दिखला रहे हैं हमारे पुत्र पौत्र स्वजन परिजन, सुरक्षित हैं हमारी आशीष उन्हीं के निमित्त। जी हाँ, अपन तो स्थित प्रज्ञ ठहरे, कोई अंगूठा दिखलाए अथवा अर्पित करे फूल माला, अच्छा ही तो लगता है। लगता है हम भी साझेदार थे राजघाट वाली उस बेहयाई में। अभी तो उतर गया प्रजातंत्र का रथ पटरी से। जहाँ वाणी पर विदेशी संगीनें हों तथा लेखनी पर कारावास की काल कोठरियाँ, वहाँ राष्ट्र प्रेम की अभिव्यक्ति असंभव नहीं तो कठिन अवश्य थी, लेकिन नागार्जुन ने असंभव को संभव बनाया।
उन्होंने अपने समय की सभी पॉलिटिकल घटनाओं को कलमबद्ध किया, वो भी बेझिझक, बिना हकलाते हुए। वे कितने निडर थे उनकी कविताएँ ही बताती हैं। आपने अभी सुना कुछ, मैं तो केवल कुछ नमूने के लिए कुछ कविताएँ यहाँ कह पाई हूँ। उनकी सभी कविताएँ आप देखेंगे, आप पाएँगे कि कितने बेझिझक होकर, निडर होकर, बिना हकलाते हुए कहने वाले कवि थे बाबा नागार्जुन। नागार्जुन जी का जन्म मधुबनी में हुआ था, बिहार में, 1911 को, और उनकी मृत्यु 5 नवंबर 1998 को हुई थी। उनके कविता संग्रह की ओर जाएँ तो उन्हें बहुत सारे कविता संग्रह मिलेंगे आपको। उनमें प्रमुख हैं युगधारा, सतरंगी पंखों वाली, प्यासी पथराई आँखें, तालाब की मछलियाँ, तुमने कहा था, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, हज़ार हज़ार बाहों वाली, ऐसे बहुत सी कविता संग्रह हैं जो संख्या में काफ़ी हैं कविता संग्रह। और इसके अलावा प्रबंध काव्य है उनका भस्मांकुर, भूमिजा, और फिर उपन्यास लेखन की ओर जाएँ तो रतिनाथ की चाची, बलचनमा, नई पौध, बाबा बटेसरनाथ, वरुण के बेटे, दुख मोचन। और पुरस्कार भी उन्हें काफ़ी मिले, जैसे साहित्य अकेडमी पुरस्कार उन्हें 1969 में मिला, और उनके मैथिली में जो रचना थी पत्रहीन नग्न गाछ के लिए। फिर भारत भारती सम्मान मिला उत्तर प्रदेश हिंदी संस्था द्वारा, मैथिली शरण गुप्त सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, राजेंद्र शिखर सम्मान 1994 को, और साहित्य अकेडमी की सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित हुए। तो राहुल सांकृत्यायन सम्मान आदि सम, पुरस्कारों से भी नागार्जुन जी को नवाजा गया।
नमस्ते, आप सबका हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की कविता Meine Kaha Peed लेकर आए हैं। एक छोटी सी कविता है जहाँ मानव एक विशालकाय पेड़ को देखकर, एक वृक्ष को देखकर आश्चर्यचकित होकर कुछ प्रश्न पूछता है। वो देखता है, मानव देखता है कि ऋतुएँ बदल रही हैं, सूरज उग रहा है, डूब रहा है, चाँद आता है जाता है, लेकिन आंधी भी आती है, बिजली चमकती है, बादल बरसते हैं, लेकिन ये पेड़, ये जो वृक्ष है, इतना विशालकाय वृक्ष एकदम शांत और धीर होकर खड़ा है। आखिर इसका रहस्य क्या है? कवि पूछते हैं कि इतनी सारी ऋतुएँ बदल गई, सूरज उग रहा है, डूब रहा है, इन सब के होने पर भी तुम्हारे ऊपर कोई असर नहीं पड़ा, तुम इतने शांत और धीर कैसे खड़े हो? और वो विशालकाय वृक्ष एक ऐसा उत्तर देता है जिससे मानव एकदम चकित हो जाता है।
वो विशालकाय वृक्ष ये कहता है कि इसमें मेरी कोई उपलब्धि नहीं है। अगर मैं यहाँ खड़ा हूँ तो मेरी जड़ें इस मिट्टी के नीचे, जितना मेरा पेड़ ऊपर है, मिट्टी के ऊपर है, उतनी ही अंदर मेरी जड़ें गई हैं और उन जड़ों को ये मिट्टी ही संभालता है। यहाँ उस विशालकाय वृक्ष की विनम्रता को दर्शाया गया है। वो खड़ा है, बहुत विशालकाय है, सालों से खड़ा है, लेकिन वो जानता है उसकी जड़ों के बारे में। ये एक संदेश है मनुष्य के लिए कि हमें भी अपनी जड़ें नहीं भूलनी चाहिए। हम चाहे कितनी ही डिग्रियां हासिल क्यों ना कर ले, हमें चाहे शक्ति और सौंदर्य कितना ही क्यों ना मिला हो, लेकिन हम कहाँ से आए हैं, हमारे रूट्स, हमारी जड़ें हमको नहीं भूलना है। ये कविता का मुख्य संदेश है।
अज्ञेय जी की साहित्यिक लेखन के बारे में कहें तो ऐसी कोई साहित्यिक विधा नहीं है जिस पर उन्होंने लेखनी न चलाई हो। कवि हृदय अज्ञेय जी ने कविता के भाव पक्ष और शिल्प पक्ष में इतने अधिक प्रयोग किए कि हिंदी साहित्य का एक कालखंड प्रयोगवाद के नाम से ही जाना जाता है। 1943 में सात कवियों के वक्तव्य और कविताओं को लेकर तार सप्तक का संपादन अज्ञेय जी ने किया। तार सप्तक का संपादन हिंदी साहित्य जगत में एक ऐतिहासिक घटना थी। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, चौथा सप्तक इस प्रकार इन्होंने संपादन किया। तार सप्तक के आविर्भाव से ही नई कविता की नींव रखी गई। अज्ञेय जी ने 20 से अधिक कविता संग्रह, चार उपन्यास, पंद्रह कहानी संग्रह, एक नाटक उत्तर प्रियदर्शी उनका नाटक है, और यात्रा विवरण, डायरी, निबंध सब उन्होंने सफलतापूर्वक लिखा। उनके कविता संग्रह आंगन के पार द्वार के लिए उन्हें 1964 में साहित्य अकेडमी पुरस्कार से नवाजा गया और 1978 में भारत का सबसे प्रेस्टीजियस लिटरेरी अवार्ड ज्ञानपीठ पुरस्कार से अज्ञेय जी को नवाजा गया। 4 अप्रैल 1987 को उनका निधन हुआ।
ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात हो रही है तो कुछ जानकारी ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में देना चाहूँगी। भारत का सबसे सबसे प्रसिद्ध, सबसे बड़ा लिटरेरी अवार्ड है जो हर साल दिया जाता है आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स लिटरेचर के लिए। 1961 में सबसे पहले इसे देने की प्लान बनाई गई और 1965 में फर्स्ट ज्ञानपीठ पुरस्कार विनर केरल के पोएट जी शंकर कुरुप जी थे।
उस समय प्राइस अमाउंट करीब एक लाख था। फिर उस उन दिनों पुरस्कार लेखकों की केवल एक एकल कृति के लिए दिया जाता था, लेकिन बाद में संपूर्ण रचनाओं के लिए भी ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाने लगा। और एक लाख रुपये से शुरू होकर 2005 तक आते आते सात लाख कर दिया गया धनराशि, और आजकल 11 लाख है, 11 lakhs, that's a pretty good amount. Bharat के किसी भी सिटीज़न को भारत की जो मान्य भाषाएँ हैं, 22 लैंग्वेजेस हैं, उनमें लिखने वाले साहित्यकारों को ये दिया जाता है। इंडियन सिटीज़न होना चाहिए। और तीन साल पहले इंग्लिश को भी ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए शामिल किया गया, अंग्रेज़ी को भी। हिंदी और कन्नड़ा भाषा के लेखकों को सबसे अधिक बार ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, सात बार। अज्ञेय जी को 1978 में अपनी कविता संग्रह कितनी नावों में कितनी बार के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया।
सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की कविता की ओर जाते हैं। Meine Kaha Peed- तुम इतने बड़े हो, इतने कड़े हो, न जाने कितने सौ बरसों के आंधी पानी में सिर ऊंचा किए अपनी जगह अड़े हो। सूरज उगता डूबता है, चांद भरता छींचता है, ऋतुएं बदलती हैं, मेघ उमड़ता पसीजता है, और तुम सब सहते हुए, संतुलित शांत धीर रहते हुए, विनम्र हरियाली से ढके, पर भीतर ठोठ खटेटे खड़े हो। कांपा पेड़, मरमरित पत्तियां बोली मानो, नहीं नहीं नहीं, झूठा श्रेय मुझे मत दो, मैं तो बार बार झुकता गिरता उखड़ता, या कि सूख ठूंठ होके टूट जाता। श्रेय है तो मेरे पैरों तले इस मिट्टी को, जिसमें न जाने कहाँ मेरी जड़ें खोई हैं। ऊपर उठा हूँ मैं उतना ही आकाश में, जितना कि मेरी जड़ें नीचे दूर धरती में समाई हैं। श्रेय कुछ मेरा नहीं, जो है इस नामहीन मिट्टी का। और हाँ, इन सब उगने डूबने भरने छीजने बदलने मलने पसीजने बनने मिटने वालों का भी। शतियों से मैंने बस एक सीख पाई है, जो मरण धर्मा है वे ही जीवनदायी हैं।
सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की कविता की ओर जाते हैं। कविता मानव का कौतूहल वृक्ष के प्रति, ये ये कौतूहल एक प्रश्न के रूप में मानव पूछता है। मानव अपने आप को लघु मानव समझता है। वो बड़े से वृक्ष के विशालकाय भीमकाय शरीर को देखकर आश्चर्यचकित होकर पूछता है, पेड़ तुम इतने बड़े हो, इतने कड़े हो, तुम इतने बड़े हो, तुम्हारा तना इतना बड़ा है, तुम इतने कड़े हो, इतने स्ट्रांग हो, न जाने कितने सौ बरसों के आंधी पानी में सिर ऊंचा किए अपनी जगह अड़े हो। कितने सौ बरसों पुराना पेड़ है। आप कोई टूरिस्ट प्लेस में, कोई फॉरेस्ट रिजर्व से गुजर रहे हो तो आप देखेंगे ऐसे वृक्ष मिलेंगे आपकी नज़रों में जो हमारे रेसिडेंशियल एरिया में नहीं मिलती है। बड़े बड़े वृक्ष, विशालकाय। तो उसे देखकर कवि पूछते हैं कि सौ बरसों, कितने सौ बरसों से आप खड़े हो आंधी पानी में। आंधी हर साल आती है, साल में कई बार आती होगी, पानी बरसता होगा, और उन सब के बीच तुम इतने कड़े होकर, इतने स्ट्रांग होकर सिर ऊंचा किए, शान से अपना सिर ऊंचा किए अपनी जगह अड़े हो। अपनी जगह अड़े रहना, अड़े रहना मीन्स एकदम स्थिर रहना, अपनी जगह एकदम अड़े हो। तो कवि लघु मानव आश्चर्यचकित होकर प्रकृति के इस वृक्ष से पूछते हैं कि पेड़ तुम इतने बड़े हो, इतने कड़े हो, न जाने कितने सौ बरसों के आंधी पानी में सिर ऊंचा किए अपनी जगह अड़े हो। कितने सौ बरस हो गए, आंधी पानी गुज हुआ होगा, आंधी आई होगी, हवा आई होगी, पानी बरसा होगा, इन सब को झेलते हुए पेड़ तुम सिर ऊंचा किए अपनी जगह खड़े हो। हे पेड़ तुम कितने कड़े हो, तुम कितने बड़े हो, कितने सौ बरसों के आंधी पानी में तुम यहाँ खड़े हो। इतना आश्चर्यचकित होकर कवि पूछते हैं। और फिर कवि अपना कौतूहल और जगाते हुए कहते हैं, सूरज उगता डूबता है। सूरज जो इतना विशालकाय है, जो पूरी धरती को प्रकाश देता है, ऊर्जा प्रदान करता है, वो भी उगता डूबता है। सनराइज होता है, सनसेट होता है, ये रोज़ हो रहा है। चांद भरता छीजता है, चंद्रमा भी रात को उतरता है, फिर उठता है, उतरता है। चांद के कई साइज़ होते हैं, जैसे पूर्ण चंद्र, अमावस्या, तो ये सब ऋतुएं बदलती हैं, हर एक ऋतु के अनुसार ये सब बदलती रहती हैं। और मेघ उमड़ते हैं, मतलब कि जब एकदम से पानी से भर जाते हैं तो बादल, मेघ उमड़ते हैं और फिर बारिश के रूप में पसीजते हैं। जैसे पसीज पसीना आता है, वैसे ही कवि यहाँ कल्पना करते हैं कि मेघों का बरसना पसीने के बहाने जैसा है। और तुम सब सहते हुए, संतुलित शांत धीर रहते हुए, और तुम सब सहते हुए, मतलब कि सूरज का प्रकाश, सूरज का जो उजाला है, जो गर्मी है, वो चांद का जो चांदनी है, वो आप आपको मिलता है। ऋतु बदल रही है, कभी बारिश हो रही है, कभी मेघ गरजते हैं, बिजली आती है, इतना सब होते हुए भी तुम सहते हुए, संतुलित शांत धीर रहते हुए, संतुलित रहते हो, मतलब कि ये नहीं कि कुछ ऐसा दिखा दिया कि तुम्हारा संतुलन ही बिगड़ गया, एकदम शांत रहते हो और धीर रहते हुए, धैर्यपूर्वक रहते हो, शांति से रहते हो, संतुलित रहते हो। क्योंकि मानव अगर मानव इतना सब हो सके तो कहीं रोने लगेगा, कहीं हंसने लगेगा, ये ऐसा नहीं है। तुम तो एकदम अजीब हो, तुम संतुलित रह रहे हो, शांत रह रहे हो और धैर्यपूर्वक ये सब सह रहे हो। और विनम्र हरियाली से ढके, तुम्हारी हरियाली जो हरे पत्ते हैं इतने विनम्र दिखते हैं, इतने सॉफ्ट हैं, जो पत्ते हैं इतने जब हिलते हैं तो मानो विनम्रता से हिल रहे हों, पर भीतर ठोठ खटेटे खड़े हो। लेकिन भीतर जो है वो एकदम ठोठ है, मतलब कि जड़ तत्व एकदम ठोस है। आपका जो तना है, जो वृक्ष का बड़ा सा तना होता है, इतना कठोर लगता है, ठोठ लगता है, लेकिन बाहर जो हरियाली है, जो पत्तों का हिलना, वो इतनी विनम्रता से हिलते हैं। खास करके जो नए नए जो पत्तों का, नए पत्तों का आना, फिर पत्तों का झड़ जाना, ये सब इतनी विनम्रता दिखाती है तुम्हारी हरियाली। और भीतर तो तुम कितने ठोठ खटेटे खड़े हो, भीतर कितना स्ट्रांग हो, और कैसे ये होता है? कवि आश्चर्यचकित होकर पूछते हैं कि सूरज उगता डूबता है, चांद भरता छींचता है, ऋतुएं बदलती हैं, मेघ उमड़ता पसीजता है, और तुम सब सहते हुए, संतुलित शांत धीर रहते हुए, विनम्र हरियाली से ढके, पर भीतर ठोठ कठेठे खड़े हो। अब जब मानव काफ़ी कौतूहलपूर्ण होकर ये प्रश्न पूछता है कि इतनी सारी ऋतुएँ बदलने पर, आंधी पानी के आने पर, इतने बरसों के बीत जाने पर भी तुम वृक्ष कैसे ये सब सहकर संतुलित शांत धीर सहते हुए कैसे ऐसे खड़े होते हो सिर ऊंचा किए। तो वृक्ष पुलकित होकर, घमंडी होकर अहंकार से उत्तर नहीं देता, बल्कि कांपा पेड़ कांपने लगा। मरमरित पत्तियां बोली मानो, और पत्तियां ऐसे हिली जैसे फुसफुसा रही हों, मरमरा रही हों। बोली, नहीं नहीं नहीं, झूठा श्रेय मुझे मत दो। अरे नहीं नहीं, मुझे झूठा श्रेय मत दो, मेरा अपना इसमें कोई दे नहीं है, मेरा कोई योगदान नहीं है। अगर मैं यहाँ आंधी पानी सहकर खड़ा हूँ बरसों से, तो इसमें मेरा अपना कोई श्रेय नहीं है। मैं तो बार बार झुकता, गिरता, उखड़ता। तुम देख रहे हो तो तुम्हें लगता है मैं ऐसे अड़ा खड़ा हूँ, बड़ा ठोठ हूँ, मेरी हरियाली बड़ी विनम्र है और मैं एकदम शांत धीर होकर खड़ा हूँ, ये तुम्हारे एंगल से लगता है। तो वृक्ष कह रहा है, मैं तो बार बार झुकता, अरे मुझे कई बार झुकना पड़ता है। वृक्ष के बारे में कई कवियों ने पहले भी कहा है कि सुअम्ब तरु, मतलब जो फल उगते हैं तो तरु वृक्ष विनम्रता से नीचे की ओर झुकता है, गिरता है। कई बार ऐसा हुआ है कि मेरी शाखाएं टूट गई हैं, उखड़ता है। कई बार ऐसे होता है कि मुझे क-, कभी ये जो होता है फ्लड वगैरह आता है तो मैं उखड़ जाता है पेड़, या कि सूख ठूंठ होके टूट जाता है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि कोई शाखा एकदम से सूख जाती है और ठूंठ बनकर एकदम से जड़ बनकर सूख जाकर टूट जाता है। श्रेय है तो मेरे पैरों तले इस मिट्टी को। तो देखिए कैसी विनम्रता का भाव वृक्ष के द्वारा कवि यहाँ झलकाते हैं कि अगर इतना हमें किसी ने कह दिया होता मानव को कि तुम कितने सुंदर हो, तुम कितने आ, मतलब कि तुम्हारा तुम्हारी शक्ति कितनी है, अगर कोई मानव से कोई कहे तो हम तो एकदम एकदम अपने आप को और ऊंचा समझ लेते हैं और अहंकार का भाव मानव के अंदर हो जाता है। लेकिन वृक्ष ये कहता है कि मैं मेरे पैरों तले जो ये मिट्टी है जिसमें न जाने कहाँ मेरी जड़ें खोई हैं, मुझे ये भी नहीं पता मेरी जड़ें कहाँ इस मिट्टी में खोई हैं, एकदम डीप चला जाता है मेरी जड़ें। ऊपर उठा हूँ उतना ही आकाश में जितना कि मेरी जड़ें नीचे दूर धरती में समाई हैं। देखो मैं तुम्हें दिखता हूँ तो मेरा एक जैसे आ, कहते हैं ना कि आइसबर्ग का टिप ही तुम देख पाते हो, बाकी आइसबर्ग पूरा आ, सागर के अंदर रहता है। उसी प्रकार मैं ये जो दिख रहा हूँ ना, जो मेरी हरियाली दिख रहे हो, तुम देख रहे हो मेरे तने को, ये ये तो मेरा बाह्य आकार है। वास्तव में जितना ऊपर उठा हूँ आकाश में उतनी ही मेरी जड़ें नीचे दूर धरती में समाई हैं।
एकदम मिट्टी के अंदर, धरती के अंदर मेरे वृक्ष इतने स्ट्रांग हैं, तभी मैं ऊपर का मेरा भाग, मैं यहाँ सिर ऊंचा करके खड़ा हो पाया हूँ। श्रेय कुछ मेरा नहीं जो है इस नामहीन मिट्टी का, मेरा कुछ श्रेय नहीं है। मेरा अगर कुछ श्रेय बनता है तो इस नामहीन मिट्टी का है। देखो, तुम मुझे मेरे बाह्य आकार को देखकर हे मनुष्य, तुम मुझे इतना स्ट्रांग समझ रहे हो, इतना महान समझ रहे हो, लेकिन वास्तव में क्या है, एक नामहीन मिट्टी ही मुझे यहाँ ऐसे खड़ा करने का के काबिल बना रहा है। और हाँ, इन सब उगने डूबने भरने छींचने बदलने मलने पसीजने बनने मिटने वालों का भी, इन सभी का भी श्रेय है। और हाँ, इन सब उगने डूबने, देखो केवल मिट्टी को ही श्रेय नहीं, योगदान नहीं दे रहा है वृक्ष। वृक्ष कहता है कि जो सूरज है वो उगता है डूबता है, तो उसके ऊर्जा से ही मेरे पत्ती मेरे लिए भोजन बनाते हैं। जो भरने छीजने, जो चांद है उसके प्रकाश से मेरे, मेरे में जान आती है, तो चांद का भरना और छीजना भी मेरे लिए महत्व रखता है। बदलने मलने पसीजने, और ये जो बादल है वो उमड़ते हैं, वो पसीजते हैं, उससे मुझे पानी मिलता है, उससे मुझे जीवन मिलता है। बनने मिटने वालों का भी इन सभी का श्रेय है। जो बनते हैं, जो मिटते हैं, उनका भी मेरे जीवन में श्रेय है। अगर सूरज नहीं उगता तो भला पेड़ कैसे जीवन, उसका जीवन कैसे होगा? अगर पानी ही नहीं मिल रहा है, बरसात नहीं है, तो इसलिए वृक्ष कहते हैं कि ये जो, जो अपने आप में दूसरों के लिए त्याग कर रहे हैं, जो सूरज है, जो चांद है, जो बादल है, उससे मैं बना हूँ। और ये जो मिट्टी, जो मेरी जड़ें अंदर तक समाई हुई है, इस मिट्टी का श्रेय है। शतियों से मैंने बस एक सीख पाई है, जो मरण धर्मा है वे ही जीवनदायी हैं। एक पते की बात कहूँ, सौ में से एक बात ध्यान से सुन ले हे मानव, मैंने बस एक सीख पाई है, मैंने बस एक सीख पाई है ज़िंदगी में कि जो मरण धर्मा है, जो अपने आप को नष्ट करता है, वो ही दूसरों को जीवन दान देता है। जो खुद फलता फूलता है वो दूसरों को जीवन दान देने लायक है ही नहीं। तो कबीर ने इस छोटी सी कविता में हमें ये सिखाया है कि जो मरण धर्मा है, जो त्याग की भावना जानता है, जो दूसरों को उपकार करता है, जो खुद मिट कर दूसरों को उपकार करता है, ऐसा नहीं कि अपने में से कुछ दे दिया, ये नहीं, अपने आप जल कर, जैसे हम कहते हैं ना, दीपक जब जलता है तो खुद जलता है लेकिन दूसरों को प्रकाश देता है। मोमबत्ती भी वैसे ही है, फूल जल जल के दूसरों को प्रकाश देता है। तो वृक्ष कहते हैं, वृक्ष कह, कहता है कि जो मरण धर्मा है वही जीवनदायी है। तो यहाँ अहंकार को त्याग कर अपनी जड़ों की ओर हमेशा देखने वाले एक वृक्ष का उदाहरण के द्वारा कवि मानव को भी ये सचेत करते हैं कि तुम अगर कुछ बन पाए हो तो अपनी जड़ों की ओर देखो, अपने गांव की ओर देखो, अपने माँ बाप की ओर देखो, उनका जो त्याग है तुम्हें यहाँ तक पहुँचाने में सफल हुआ होगा। ये नहीं कि तुम एकदम से अफसर बन गए, तुमने बहुत सी डिग्रियाँ हासिल की, नौकरी हासिल की, इसके पीछे किसी का पसीजना है, इसके पीछे किसी का मरण धर्मा होना है, किसी ने पैसे लगाए हैं तुम्हारे पढ़ाई के लिए, किसी माँ ने त्याग किया है, किसी माँ ने रोटी ना खाकर तुम्हें दी होगी, या फिर किसी व्यक्ति ने तुम्हें पढ़ाई के लिए सहायता की होगी। उन सभी को हमें याद करना है और तभी हम शान से सिर ऊंचा करके खड़े होंगे जब हमें अपनी जड़ों के बारे में जानकारी होगी। आशा करती हूँ आपको ये कविता पसंद आई। धन्यवाद।
अज्ञेय का मीनिंग ही है एनोनिमस। हुआ ये एक, इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। कहा जाता है ये अज्ञेय जी जेल में हुए स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने है। इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। कहा जाता है ये अज्ञेय जी जेल में हुए स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने के कारण। तो उस समय ऐसा हुआ कि उन्होंने एक कहानी लिखी और उस समय के चर्चित पत्रिका सरस्वती में भेजा प्रकाशन करने के लिए। देखो, उन ज़माने में ऐसे इतना आसान नहीं था कोई आर्टिकल पब्लिश करना, और लेकिन उन्होंने अपनी कहानी में अपना नाम नहीं लिखा, लेखक का नाम नहीं लिखा था। और वहाँ जैनेन्द्र जी थे, हिंदी के मशहूर कहानीकार। तो जैनेन्द्र जी ने संपादक को ये कहानी दिखाई और कहा कि देखिए इसमें एक बहुत दिलचस्प कहानी है, लेकिन नाम नहीं है। तो संपादक ने ही उसे अज्ञेय नाम से छापा। वो संपादक और कोई नहीं, हिंदी के उपन्यास सम्राट प्रेमचंद जी थे। और वहीं से अज्ञेय जी ने एनोनिमस नाम से, अज्ञेय नाम से लिखना शुरू किया। यद्यपि उनका वास्तविक नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन था।
സച്ചിദാനന്ദ് ഹീരാനന്ദ് വാത്സ്യായൻ അഗ്ഗെ എഴുതിയ मैंने कहा पेड़ എന്ന കവിതയാണ് നമ്മൾ ഇന്ന് നോക്കാൻ പോകുന്നത്. കവി ഒരു മനുഷ്യന്റെ കൗതുകപൂർണമായ ഒരു ചോദ്യം ഒരു വൃക്ഷത്തോട് ചോദിക്കുകയാണ്. അങ്ങനെയാണ് ഈ കവിത തുടങ്ങുന്നത് തന്നെ. ഒരു ചോദ്യത്തോടെയാണ് തുടങ്ങുന്നത്. मैंने कहा पेड़ तुम इतने बड़े हो, इतने कड़े हो, न जाने कितने सौ बरसों के आंधी पानी में सिर ऊंचा किए अपनी जगह अड़े हो. मैंने कहा, ഞാൻ വളരെ അതിശയത്തോടെ ചോദിക്കും, വൃക്ഷമേ നീ ഇത്രയും വലുതാണ്, ഇത്രയും സ്ട്രോങ് ആണ്. കടേ ഹോന മത്ലബ് സ്ട്രോങ്. ന ജാനെ കിത്നെ സോ ബർസോं के ആന്ധി പാനി മേ, എത്രയോ വർഷം, നൂറ് വൃക്ഷങ്ങളൊക്കെ ഒരുപാട് ആയുസ്സുള്ള വൃക്ഷങ്ങളുണ്ട് അല്ലേ, നമ്മൾ കണ്ടിട്ടുണ്ട്. അപ്പോൾ വൃക്ഷങ്ങൾക്ക് ഇത്രയും ആന്ധി പാനി, കൊടുങ്കാറ്റുകൾ സഹിച്ച് മഴ സഹിച്ച് ഇത്രയെല്ലാം സഹിച്ചിട്ട് ഇത്രയും വർഷങ്ങളായിട്ട് ഇത്ര സ്ട്രോങ് ആയിട്ട് എങ്ങനെ നിൽക്കുന്നു, എനിക്ക് അത്ഭുതം തോന്നുന്നു. സിർ ഊഞ്ചാക്കി അപ്നി ജഗഹ അടേ ഹോ. അടേ ഹോന മീൻസ് അങ്ങ് ഉറച്ചു നിൽക്കുക. സിർ ഊഞ്ചാ കർക്കെ നല്ല തലയെടുപ്പോട് കൂടി ഈ വൃക്ഷം എങ്ങനെ ഇങ്ങനെ നിൽക്കുന്നു, എത്ര നാളായിട്ട് നിൽക്കുന്നു, എത്ര വർഷങ്ങളായിട്ട് നിൽക്കുന്നു. ഇതിനിടയ്ക്ക് കാലഘട്ടത്തിൽ എത്രയോ മനുഷ്യരും ജീവികളും എല്ലാം മ- മണ്ണടിഞ്ഞു പോയി. ഈ വൃക്ഷങ്ങൾ ഇത്രയും സ്ട്രോങ് ആയിട്ട് നിൽക്കുന്നു. നമ്മൾ ടൂറിനൊക്കെ പോകുമ്പം കാണാം നല്ല വ- ഈ ഊട്ടി ആ, മൈ ഇത് നമ്മൾ മൂന്നാറൊക്കെ പോകുമ്പം ഈ വനപ്രദേശത്തിലൂടെയൊക്കെ വയനാട്ടിലൊക്കെ പോകുമ്പം നല്ല വിശാലമായ വൃക്ഷം, നമ്മുടെ റെസിഡൻഷ്യൽ ഏരിയയിൽ കാണാത്തത്രയും നല്ല സ്ട്രോങ് ആയിട്ടുള്ള വലിയ വലിയ വൃക്ഷങ്ങൾ കാണാം. അപ്പോൾ കവി ഇങ്ങനെ കൗതുകപൂർണ്ണമായിട്ട് ചോദിക്കുകയാണ്, സിർ ഊഞ്ചാക്കിയെ അപ്നി ജഗ അടേ ഹോ, തലയെടുപ്പോടുകൂടി തന്റെ ആ നിൽക്കുന്ന സ്ഥലത്ത് ഉറച്ചു നിൽക്കുന്ന കണ്ടിട്ട് എനിക്ക് അതിശയം തോന്നുന്നു. കാരണം ഈ കാലയളവിൽ എല്ലാ വർഷവും വെള്ളപ്പൊക്കമുണ്ട്, ആ, വലിയ കൊടുങ്കാറ്റ് വരും, കാറ്റ്, മഴ വീ എല്ലാം ഉണ്ട്, വെയിൽ വരുന്നു, ഇതൊക്കെയായിട്ട് എങ്ങനെ ഇത് സഹിച്ചിങ്ങനെ നിൽക്കുന്നു. സൂരജ് ഉഗുത്താ ഡൂബത്താ ഹെ, സൂര്യനാണെങ്കിൽ എന്നും രാവിലെ ഉ- ഉദിക്കും അസ്തമിക്കും. ചാന്ദ് ഭർത്താ ചീസ്താ ഹെ, ചന്ദ്രനാണെങ്കിലും അതുപോലാണ്, പല ഷേപ്സ് രാവിലെ വന്ന് പല ദിവസങ്ങളിൽ പല ഷേപ്പിൽ ചന്ദ്രൻ വരും. ഋതുവേ ബദൽത്തി ഹെ, ക്ലൈമറ്റുകൾ മാറി മാറി വരും ഋതു. മേഘ ഉമടുത്താ പസീസ്താ ഹെ, അതുപോലെ മേഘ് ബാദൽ, ആ, നമ്മുടെ മേഘങ്ങൾ അതിങ്ങനെ ആ, ഉരു വളരെ കറുത്ത ഉരുണ്ട മേഘങ്ങൾ വരും, നിറഞ്ഞ് വെള്ളം നിറഞ്ഞ് നിൽക്കുമ്പം. പിന്നെ അത് പസീസ്താ ഹെ, അത് വിയർക്കും. പസീജ്ന വിയർക്കുക. ഇവിടെ കവി സങ്കല്പിക്കുന്നത് മേഘങ്ങളിൽ നിന്ന് വൃക്ഷ മേഘങ്ങളിൽ നിന്ന് മഴ പെയ്യുമ്പോൾ അതിങ്ങനെ വിയർക്കുന്ന പോലെ. और തും സബ് സഹത്തെ ഹുവേ, സബ് സഹത്തെ ഹുവേ, സഹന സഹിക്കുക. തും സബ് സഹത്തെ ഹോ മത്ലബ് കി സൂര്യൻ ഉദിക്കുന്നത് അസ്തമിക്കുന്നത്, ചന്ദ്രൻ വരുന്നു പോകുന്നു, ക്ലൈമറ്റ് മാറുന്നു, മേഘങ്ങൾ ചിലപ്പോൾ ശാന്തമായിട്ട് നിൽക്കും, ചിലപ്പം ഗർജനത്തോടുകൂടി ഇടിമിന്നലോടുകൂടി വിയർക്കും, മഴ പെയ്യും. ഓർ ഇതെല്ലാം ഉണ്ടെങ്കിലും തും സഹത്തെ സബ് സഹത്തെ ഹുവേ, എല്ലാം സഹിച്ച് നിൽക്കുന്നു വൃക്ഷമേ നീ. സന്തുലിത് ശാന്ത് ധീർ രഹത്തെ ഹുവേ, അതുപോലെ വളരെ സന്തുലിത്, വളരെ ബാലൻസ്ഡ് ആയിട്ട്. ഈ ഇത്രയും ദു- ഏഹ് ആപത്തുകളൊക്കെ മനുഷ്യൻ സഹിച്ചിരുന്നെങ്കിൽ മനുഷ്യൻ എന്നെ നിലവിളിച്ച് തുടങ്ങിയേനെ. ഏഹ് പക്ഷേ വൃക്ഷമാണ് നീ ഇത്ര സന്തുലിതായിട്ട് ഇത്ര ബാലൻസ്ഡ് ആയിട്ട് നിൽക്കുന്നു, ശാന്ത ശാന്തമായിട്ട് നിൽക്കുന്നു. ധീർ രഹത്തെ ഹുവേ വിനമ്ര വിനമ്ര ഹരിയാലി സേ ഢക്കി, അതുപോലെ നീ വളരെ സ്ട്രോങ് ആണ്. നിന്റെ ഉം, ആ നിപ്പ് കണ്ടാൽ അറിയാം, നിന്റെ ആ തടി ഭാഗം കണ്ടാൽ അറിയാം, നല്ല കട്ടിയുള്ളത്, നല്ല ഠോട്ട് കട്ടേട്ടയാണ്, നല്ല സ്ട്രോങ് ആണ്. കണ്ടാൽ നല്ല വലിയ വലിയ വൃക്ഷങ്ങളുടെ നമ്മൾ കണ്ടാലറിയാം അതിന്റെ മെയിൻ സ്റ്റെം അത് വളരെ സ്ട്രോങ് ആണ്. പക്ഷേ മുകളിലുള്ള ആ ഇലകളെല്ലാം ഇങ്ങനെ കാറ്റത്ത് വിനമ്രമായിട്ട് അനങ്ങുന്ന പോലെ വളരെ വിന വിനയത്തോടെ വളരെ ശാന്തഭാവത്തിൽ ഇലകൾ അകത്ത് നിന്റെ ആ ഒരു സ്റ്റെം വളരെ ठोट കഠേഠെ, एकदम സ്ട്രോങ് होकर ജഡ് होकर, കണ്ടാൽ ഒരു ജീവനുമില്ലാത്ത പോലെ. തടി നമ്മൾ കണ്ടിട്ടില്ലേ, വലിയ വൃക്ഷങ്ങളൊക്കെ മുറിച്ചിടുമ്പം കാണും ഒരു ജീവനില്ലാത്ത പോലെ. പക്ഷേ ആ തടി കൊണ്ട് നമ്മൾ ഫർണിച്ചറും നമ്മളെ വീടിന് ഇൻറ്റീരിയറൊക്കെ ചെയ്താൽ എത്ര വർഷം അങ്ങനെ നിൽക്കും. ആ തടിക്ക് നല്ല ജീവനുണ്ട് യഥാർത്ഥത്തിൽ. പക്ഷേ വെളിയിൽ നിന്ന് കാണുമ്പം ഠോട്ട് ഖട്ടേട്ടെ, ഒരു ജീവനില്ലാത്ത പോലെ തോന്നും. തോ യഹാ കവി എന്ത് ചെയ്യാണ്? പേടിനോട്, വൃക്ഷത്തോട് അതിശയത്തോടൊരു ചോദ്യം ചോദിക്കുകയാണ്. എങ്ങനെ ഇത്രയും നാളായിട്ട് നൂറിൽ പരം കൂടുതൽ വർഷങ്ങളായല്ലോ ഇങ്ങനെ നിൽക്കുന്നു, സ്വന്തം തല ഉയർത്തി യശസ്സോടെ ശിരസ് ഉയർത്തി നിൽക്കുന്നു. ഇതിന്റെ ഇടയ്ക്ക് സൂര്യൻ വന്നു പോകുന്നു, ചന്ദ്രൻ വന്നു പോകുന്നു, ക്ലൈമറ്റ് മാറുന്നു, മേഘങ്ങൾ ഉമടുത്ത പസീഷ്ണ, മേഘങ്ങൾ ഗർജിക്കുന്നു, വിയർക്കുന്നു, മഴ പെയ്യുന്നു. ഇതെല്ലാം സഹിച്ചുകൊണ്ട് സന്തുലിത് ശാന്ത ധീര രഹത്തെ, വളരെ സന്തുലിതായിട്ട് ബാലൻസ്ഡായിട്ട് ശാന്തമായിട്ട് ധൈര്യപൂർവം, ധീര ധൈര്യപൂർവം എങ്ങനെ ഇങ്ങനെ ഹരിയാലി ഇത്ര വിനമ്രമായിട്ട്, എന്നിട്ട് എങ്കിൽ സ്റ്റെം ആണെങ്കിൽ നല്ല സ്ട്രോങ് ആയിട്ട് ഇതെല്ലാം എങ്ങനെ കമ്പൈൻ ചെയ്ത് നിൽക്കാൻ പറ്റുന്നു എന്നുള്ളൊരു ചോദ്യം കവി ഒരു മനുഷ്യൻ ചോദിക്കുന്ന ഒരു കൗതുകം, കൗതുകം നിറഞ്ഞ ഒരു ചോദ്യം ചോദിക്കുകയാണ്. കവിയുടെ ഈ കൗതുകം നിറഞ്ഞ ചോദ്യം വൃക്ഷ കേട്ടു. അതിന് ഒട്ടുമേ അത് ഫ്ലാറ്ററായില്ല. ലൈക്ക് പുകഴ്ച, പുകഴ്ത്തലൊക്കെ കേട്ടാൽ ഒരുമാതിരിപ്പെട്ട എല്ലാവരും വളരെ ആ ഞാൻ ഇങ്ങനെയാണ്, എനിക്ക് ഇത്രയൊക്കെ കഴിവുണ്ട് എന്നുള്ള രീതിയിൽ പ്രകടിപ്പിക്കാറുണ്ട്. മനുഷ്യർ പൊതു പൊതുവെ അങ്ങനെയാണ്. നമ്മളെ ആരെങ്കിലും ഒന്ന് പുകഴ്ത്തിയാൽ നമ്മൾ വല്ലാതെ അങ്ങ് ഭൂമിയിൽ നിന്നങ്ങ് പൊങ്ങിപ്പോകാറുണ്ട്. പക്ഷേ ഈ വൃക്ഷം ഇതെല്ലാം കേട്ടിട്ട് വളരെ കാമ്പാ പേട് വിറയ്ക്കാൻ തുടങ്ങി. മർമറിത് പത്തിയാ ബോലി മാനോ, എന്നിട്ട് ആ ഇലകളെല്ലാം ഇങ്ങനെ ആടുന്ന കണ്ടാൽ നമുക്ക് തോന്നും മർമറിത് പത്തി എന്ന് വിറച്ച് ഈ വിറങ്ങലിച്ച് പറയുന്ന പോലെ തോന്നും. നഹി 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 ഝൂട്ടാ ശ്രേയ മുझे മത് ദോ, അയ്യോയ്യോ പാടില്ല, എനിക്ക് ഞാൻ അർഹിക്കാത്ത അഭിനന്ദനങ്ങളൊന്നും എനിക്ക് തരരുത്. മുझे ഝൂട്ടാ ശ്രേയ മത് ദോ, ശ്രേയ മീൻസ് ഞാൻ ഡിസേർവ് ചെയ്യുന്നില്ല, ഞാനത് അർഹിക്കുന്നില്ല, എനിക്കതുകൊണ്ട് നഹി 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 ഝൂട്ടാ ശ്രേയ മുझे മത് ദോ മേ തോ ബാർ ബാർ ഝുക്ത, നിങ്ങൾ കാണുമ്പോൾ ഞാനിങ്ങനെ സ്ട്രോങ് ആയിട്ട് നിൽക്കുന്നതായിട്ട് തോന്നുള്ളൂ. മേനെ ജീവൻ മേ കൈ ബാർ ഝുക്കാ ഹെ, ഝുക്ന കുനിയുക, എനിക്ക് പല പ്രാവശ്യവും കുനിയേണ്ടി വന്നിട്ടുണ്ട്, ഞാൻ പല പ്രാവശ്യവും കുനിഞ്ഞ് വിനമ്രമായിട്ട് താന്നിട്ടുണ്ട്. ഗിർത്താ ഉഖഡ്ത്ത, ചില സമയത്ത് ഞാൻ വീഴും, ചില ചില സമയത്ത് കാറ്റ് വരുമ്പം വെള്ളപ്പൊക്കം വരുമ്പം കൊടുങ്കാറ്റിലെന്റെ ഒരു ഭാഗം ഞാൻ ചരിഞ്ഞെന്ന് വരും. ഉഖഡ്ത്ത. യാക്കി സൂക്ക് ഠൂണ്ട് ഹോക്കെ ടൂട്ട് ജാത്ത, അല്ലെങ്കിൽ കഭി കഭി ഞാൻ ഉണങ്ങി ഠൂട്ട് ഹോ ജാത്ത, ഠൂട്ട് എന്ന് ഉണക്ക എന്റെ ചില ബ്രാഞ്ചസൊക്കെ വല്ലാതെ അങ്ങ് ഉണങ്ങി ഞാനതിന്റെ ആ ഭാഗം അങ്ങ് പൊട്ടിപ്പോകാറുണ്ട് എനിക്ക് ചില സമയത്ത്. ശ്രേയ ഹേ തോ മേരെ പേരോं തലെ ഇസ് മിട്ടി കോ, എൻ-, എന്റേതായിട്ടൊന്നുമില്ല. എനിക്കെന്തെങ്കിലും, ആ, അഭിമാനിക്കാൻ തക്കോണം, ഏ, എനിക്കെന്തെങ്കിലും ഉണ്ടെങ്കിൽ അത് ഈ മിട്ടി കാ ഹെ, പേറോൻ തലേ ഇസ് മിട്ടി കാ, എന്റെ കാലുകൾ നിൽക്കുന്ന ഈ മണ്ണിനാണ് എന്തെങ്കിലും പറയാനുള്ളത്. ജിസ്മേ ന ജാനെ കഹാ മേരി ജടേം ഖോയി ഹെ, എനിക്കിത് ഇതിന്റെ ഉള്ളിൽ എവിടം വരെയാണ് എന്റെ വേര് പോയിരിക്കുന്നതെന്ന് പോലും എനിക്കറിയില്ല. എന്റെ വേര് എത്രത്തോളം താഴോട്ട് പോയിരിക്കുന്നു അത്രത്തോളമാണ് ഞാൻ മുകളിലോട്ട് പോയിരിക്കുന്നത്. ഊപ്പർ ഉഠാ ഹൂം ഉത്നാ he Akash may ജിത്നാ കി മേരി ജടേം നീച്ചേ ദൂർ ധർത്തി മേ സമായി ഹെ. ഞാൻ എത്ര നിങ്ങൾക്ക്, ആ, മുകളിൽ നിങ്ങളുടെ എത്ര നിങ്ങളെന്നെ കാണുന്നു, നിങ്ങളെന്റെ ബാഹ്യരൂപമേ കാണുന്നുള്ളൂ. എന്റെ റൂട്ട്സ് ആക്ച്വലി ഈ മണ്ണിന്റെ അടിയിലാണ്. ഈ മണ്ണ് എന്നെ എത്രത്തോളം സ്ട്രോങ് ആയിട്ട് നിർത്തുന്നു അത്രത്തോളമാണ് ഞാൻ മുകളിൽ ഭാഗം സ്ട്രോങ് ആയിട്ട് നിൽക്കുന്നത്. ശ്രേയ കുച്ച് മേരാ നഹി ജോ ഹെ ഇസ് നാമഹീൻ മിട്ടി കാ. എന്റെ ഒരു, ഏ, ഇതിൽ എന്റെ കഴിവെന്ന് പറയാനൊന്നുമില്ല. ഇസ് നാമഹീൻ മിട്ടി കാ, ഈ ആരും അറിയാത്ത ഈ മണ്ണിനാണ് ആക്ച്വലി, ഏ, നന്ദി പറയേണ്ടത്. और हाँ, इन सब उगने डूबने, भरने छीजने, बदलने मलने पसीजने, बनने मिटने वालों का भी, इन सब का भी श्रेय है. ആരൊക്കെയാണ്? ഉഗ്നെ ഡൂബനെ, ആരാണ് ഉഗ്ന ഡൂബന? സൺറൈസും സൺസെറ്റും. ഭർണെ ചീജിനെ, ചന്ദ്രൻ പല ഷേപ്പുകൾ വരു വന്നും പോയിരിക്കും. ബദൽനെ മൽനെ പസീജിനെ, അതുപോലെ മേഘങ്ങൾ ഉരുണ്ടുവരും, ഗർജിക്കും, കൊല്ലിയാ മിന്നും, ആ, മഴ പെയ്യും. ഇൻ സബ്കെ ബന്നെ മിട്ട്നെ വാലോം കാ ഭി ശ്രേയ ഹെ. എന്റെ ജീവിതത്തിൽ ഇവരും ഒരുപാട് യോഗ്ദാനം ചെയ്തിട്ടുണ്ട്, ഇവരുടെ ഒരുപാട് കോൺട്രിബ്യൂഷൻ എന്റെ ലൈഫിൽ. അപ്പോൾ വൃക്ഷം പറയുന്നത് ഒന്ന്, ആദ്യത്തേത് ഈ നാമഹീൻ മിട്ടി, നിങ്ങൾ കാണാത്ത ഈ മണ്ണ്, ഞാൻ ആ എവിടെയാണോ കാലുറച്ച് നിൽക്കുന്നത് ആ മണ്ണിനാണ് യോ-, ഞാൻ എന്റെ, എന്റെ സകല ഇതും കൊടുക്കാൻ, എന്റെ എന്തെങ്കിലും ഉണ്ടെങ്കിൽ അത് മണ്ണിന്റെ ഒരു യോഗദാനാണ്. അതുപോലെ നിങ്ങളീ പറഞ്ഞില്ലേ സൂര്യൻ വന്നു പോകുന്നു. അപ്പം കവി, ഏ, സ-, പറഞ്ഞപ്പം സൂര്യൻ വളരെ വിശാലമായ ഒരു സ്റ്റാറാണ്. ഏ, സൂര്യൻ വന്നു പോകുന്നു, എല്ലാവരും വന്നു പോകുന്നു, പക്ഷേ അവരെക്കാളും സ്ട്രോങ് ആണ് ഈ വൃക്ഷം എന്നുള്ള രീതിയിലൊരു ധ്വനിയിൽ കവി ചോദിച്ചപ്പം വൃക്ഷം പറയുന്നത് അവരുടെ എല്ലാ ശ്രേയമുണ്ട് എനിക്ക്. സൺലൈറ്റ് ഇല്ലെങ്കിൽ എനിക്ക് എന്റെ ഇലകൾക്ക് ഭക്ഷണം ഉണ്ടാക്കാൻ ഒക്കില്ല, മഴയില്ലെങ്കിൽ എനിക്ക് ജീവിക്കാൻ ഒക്കില്ല. അപ്പോൾ ഇവരുടെ എല്ലാം ശ്രേയമുണ്ട്. എൻ-, ഇവരെല്ലാവരും ഇല്ലാതാവുന്നത്, ഇപ്പം മേഘങ്ങൾ ഗർജിച്ച് മഴ പെയ്തില്ലാതാവുന്നത് എനിക്കതൊരു വളമാണ്. ഒന്ന് ചീഞ്ഞ് ഇല്ലാതാവുന്നത് മറ്റതിന് വളമാണെന്ന് നമ്മൾ പറയുന്ന പോലെ. ഓർ ബസ് മേനെ ശതിയോं സേ ഏക് സീഖ് പായി ഹെ. ഞാൻ ഇത്രയും വർഷം ഇവിടെ ജീവിച്ചെങ്കിൽ എനിക്ക് ഒരു, ഏ, സീഖ്, ഒരു അറിവാണ് എനിക്ക് ഏറ്റവും വലിയതായിട്ട് കിട്ടിയത്. ജോ മരണധർമ്മ ഹെ വേ he Jeevan ദായി ഹെ. മ-, ആരാണോ എല്ലാ മറ്റുള്ളവർക്ക് ത്യാ-, ത്യാഗം ചെയ്ത് ഇല്ലാതാവുന്നത് അവരാണ് വേറൊരു ജീവൻ എന്തിലും നൽകുന്നത്. അപ്പോൾ ഇത്, ഏ, ത്യാഗത്തിന്റെ ഒരു ഇമ്പോർട്ടൻസ്, പിന്നെ അഹംഭാവം വെടിയണമെന്നുള്ള ഒരു ഇമ്പോർട്ടൻസ്, പിന്നെ നമ്മുടെ വേരുകളെക്കുറിച്ച് ഓർക്കണമെന്നുള്ളൊരു, നമ്മളാരെങ്കിലും ആയിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മുടെ മാതാപിതാക്കൾ നമ്മളെ ഒരു നല്ല സ്കൂളിൽ ചേർത്തുകൊണ്ടാണ് നമ്മൾ ഇന്ന് ഇങ്ങനെ സംസാരിക്കാൻ തന്നെ നമുക്ക് പറ്റുന്നത്. നമ്മളെന്തെങ്കിലും നേടിയിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മുടെ പിന്നിൽ നമ്മുടെ അച്ഛനും അമ്മയും നമ്മുടെ കുടുംബം നമ്മുടെ സമൂഹം ഒരുപാട് പേര് ത്യാഗം സഹിച്ചിട്ടാണ് നമ്മളിങ്ങനെ എത്തിയത്. അപ്പോൾ ആ വന്ന വഴി മറക്കരുത്, അത് എപ്പോഴും ഓർത്തിരിക്കുന്നത് നല്ലതാണെന്നുള്ളൊരു സന്ദേശമാണ് ഈ കവിതയിലൂടെ നൽകുന്നത്. എത്ര സ്ട്രോങ് ആയാലും വിനമ്രമായിട്ട്, ഈ വൃക്ഷവും അതുപോലെയാണ്, അതിന്റെ സ്റ്റെം വളരെ സ്ട്രോങ് ആണ്, പക്ഷേ അതിന്റെ ഇലകളൊക്കെ വളരെ സോഫ്റ്റും വിന വിനമ്രവുമാണ്. അതുപോലെ വൃക്ഷവും പറയുന്നുണ്ട്, നന്ദി രേഖപ്പെടുത്തുന്നുണ്ട്, ഈ സൂര്യനും ചന്ദ്രനും മേഘങ്ങളും എല്ലാം എനിക്ക് ജീവൻദായിയാണ്, അവരില്ലാതായിട്ടാണ് എനിക്ക് എനിക്ക് ജീവൻ തന്നത്, അതുകൊണ്ട് എന്റെ ശ്രേയമൊന്നുമല്ല. അപ്പം ഫ്ലാറ്റർ ആവേണ്ട കാര്യമില്ല, ആരെങ്കിലും പുകഴ്ത്തിയാൽ നമ്മൾ പെട്ടെന്നങ്ങ് ഭൂമിയിൽ നിന്ന് പൊങ്ങേണ്ട കാര്യമില്ല. നമുക്ക് ഇതെല്ലാം ബാക്കിയുള്ളവർ ഇതിന്റെ പിന്നിൽ അദൃശ്യമായി നമുക്ക് വേണ്ടി പ്രവർത്തിച്ചുകൊണ്ടാണ് നമ്മളിവിടം വരെ എത്തിയത്. അതാണ് അഗേജിയുടെ കവിത Maine Kaha Peed.
जो अब तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं कृपया जुड़ जाइए, क्योंकि आपकी जो बाकी कहानी है या फिर कविता है जो भी है हिंदी साहित्य से जुड़कर केरला यूनिवर्सिटी और कैलिकट यूनिवर्सिटी दोनों ही हम हैंडल करते हैं। तो जुड़ जाइए, जुड़ते रहिए, सेफ रहिए, घर में रहिए। धन्यवाद।